चलिए, आवाज जारी होगी तो हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे अब? आधुनिक बिहार का इतिहास। आधुनिक बिहार का इतिहास देखिएगा तो बिहार में यूरोपीय या व्यापारिक वर्गों का प्रादुर्भाव, ठीक है, इसको से हम लोग सेशन को स्टार्ट करेंगे। देखा हम लोगों ने कि भाई बंगाल के जो नवाब थे उनका आधिपत्य हो गया बंगाल, बिहार और उड़ीसा के क्षेत्र में 1733 ईस्वी तक, और यह स्थिति अंग्रेजों के आने तक बनी रहती है। तो क्या समीकरण अब चलता है, इसको हम लोग थोड़ा सा समझते हैं। अब देखिएगा तो पुर्तगाली बिहार में व्यापार करने वाले, व्यापार करने आने वाले प्रथम जो है वो व्यापारी थे। उनका व्यापारिक केंद्र कहाँ है? हुगली था, जहां से वे नाव द्वारा पटना आया जाया करते थे। कहां पर? हुगली जो है, हुगली चूंकि पश्चिम बंगाल में है, तो वहां से पटना अगर उनको आना जाना होता था तो वो नाव के माध्यम से आया जाया करते थे। बिहार सोरा उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। सोरा के उत्पादन ने औपनिवेशिक शक्तियों को बिहार में काफी बड़े तौर पर आकर्षित करने का प्रयास किया था। सोरा क्या है? सोरा है बेसिकली जिसका प्रयोग कहां पर किया जाता है? बारूद में, ठंडा रखने के लिए भी किया जाता है, बारूद में भी किया जाता है। तो इस उद्देश्य से बिहार जो है उसमें काफी जो है आप देखेंगे तो बिहार में काफी आ, आ, बिहार की डिमांड जो है वो औपनिवेशिक शक्तियों के सामने काफी अत्यधिक थी। बिहार क्षेत्र की मांग थी क्योंकि यहाँ पर सोरा का उत्पादन होता था, उससे एक जनजाति भी जुड़ी थी, जातियां बेसिकली नोनिया समुदाय इससे जुड़ा हुआ था। अंग्रेजों ने 1620 ईस्वी में पटना में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित करने का प्रयास किया, लेकिन वह स्थापित नहीं हो पाई। जहांगीर के शासनकाल में स्थापित करने का प्रयास किया गया था, लेकिन वह स्थापना पूर्ण नहीं हो पाई। पूर्ण जो है वो फाइनली आप देखेंगे तो शाहजहां के शासनकाल में वह पूर्ण हो पाती है। फाइनली देखेंगे तो प्रथम प्रारंभ में अंग्रेजों की रुचि सूती वस्त्र, अनाज और सोरे की प्राप्ति मात्र थी, लेकिन बाद में अंग्रेज जो है वह नील के उत्पादन की ओर भी आकर्षित हुए। 1632 ईस्वी में पटना में डच फैक्ट्री की स्थापना हुई है 1632 ईस्वी में।
बिहार के सूबेदार शाइस्ता खां के द्वारा व्यापार पर कर लगा दिए जाने के कारण ब्रिटिश फैक्ट्री का प्रमुख जॉब चार्नॉक ने हुगली शहर को, यही कलकत्ता का संस्थापक भी है, और इसी ने आप देखिएगा तो हुगली शहर को लूट लिया था। ठीक है, और 1717 में दोनों पक्षों में समझौता हो जाने के बाद आप देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि 1717 में दोनों पक्षों में समझौता हो जाने के बाद फर्रुखसियार ने अंग्रेजों को बिहार एवं बंगाल में व्यापार करने की स्वतंत्रता प्रदान कर दी थी। ठीक है, क्योंकि भाई अब यहाँ पर बिहार का सूबेदार था शाइस्ता खां, उसने कह दिया भाई व्यापार पर ज्यादा तुमको जो है पैसा देना पड़ेगा, टैक्स देना पड़ेगा। फाइनली क्या कर दिया, जॉब चार्नॉक ने हुगली जो पश्चिम बंगाल में है उस शहर को लूट लिया और उसके बाद जो है समझौता हुआ, और समझौता के बाद अंग्रेजों को बिहार एवं बंगाल में व्यापार करने की पुनः स्वतंत्रता दी गई। मैंने आपको बताया कि अंग्रेजी जो कंपनी थी उसको 1620 में स्थापित करने का प्रयास किया गया था, 1620 के समय में, 1623 में, लेकिन 1620 के समय में, लेकिन वह स्थापित कब हो पाई? वह स्थापित सोलह सौ इक्यावन के दौरान में हुई है, शाहजहां के टाइम पे। ये मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है, फिर भी ध्यान में रखेंगे कि इसकी जो स्थापना जो है वो अंग्रेजों के समय, अंग्रेजों ने कोशिश भले की थी कि पटना के आलमगंज में हम 1620 में ही इसको स्थापित कर दें, लेकिन वह हो नहीं पाई और वास्तविक सफलता उनको सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में अंग्रेजों को मिलती है। फ्रांसीसी यात्री टेवरनियर ने अपने यात्रा वृतांत में पटना को दूसरा सबसे बड़ा नगर बताया है। तो फ्रांसीसी यात्री टेवरनियर ने अपने यात्रा वृतांत में जो पटना का क्षेत्र है उसको दूसरा सबसे बड़ा नगर बताया है। और एक अन्य यात्री हैं मैनरिक ने तत्कालीन पटना की जनसंख्या लगभग कितनी बताई थी? दो लाख, दो लाख बताई थी। अंग्रेज व्यापारी जॉन मार्शल और पीटर मुंडी का पटना आगमन हुआ तथा 1630 से 34 ईस्वी के मध्य तक वह बिहार में रहे हैं। और उस समय मुगल शासक कौन है? 1630-34 के दौरान में शाहजहां। अब थोड़ा सा हम लोग पलासी का युद्ध जो है आप लोग जानते ही हैं कि पलासी का युद्ध 23 जून सत्रह सौ सत्तावन को हुआ, जिसमें सिराजुद्दौला की हार हुई। षड्यंत्रों से अंग्रेज ने उनको हरा दिया। उसमें मीर जाफर जो उसका सेनापति था उसने अपनी सेना की टुकड़ी शामिल ही न की सिराजुद्दौला के पक्ष में, जिससे कारण अंग्रेज जो है उन्होंने सिराजुद्दौला को पराजित कर दिया। अब देखिएगा तो पलासी के युद्ध के पश्चात क्या हुआ।
तो मीर जाफर बंगाल का नवाब बनता है, कठपुतली नवाब बन जाता है। और इस दौरान मीर जाफर क्या होता है, लॉर्ड क्लाइव जो उस समय का बंगाल का गवर्नर था, लॉर्ड क्लाइव के साथ पटना आया तथा क्लाइव ने मीरन को बिहार का उपनवाब नियुक्त किया। तो अंग्रेजी गवर्नर लॉर्ड क्लाइव मीर जाफर के साथ आता है और मीर जाफर जो है वह मीरन को क्लाइव के माध्यम से क्या करता है, बिहार का उपनवाब नियुक्त करता है। परंतु मीरन वास्तव में सत्तासीन नहीं हो सका। तो वास्तविकता में वह सत्तासीन नहीं हो पाया। और आप देखिएगा तो उस समय तत्कालीन मुगल शहजादा कौन है, अली गौहर अथवा शाह आलम द्वितीय ने बिहार के क्षेत्र में मुगल सत्ता को पुनर्स्थापित करने का प्रयास किया है। तो शाह आलम द्वितीय जो है वह बिहार में मुगल सत्ता को स्थापित करने वाला एक प्रमुख शासक भी है। जिस प्रकार वर्तमान में बिहार राज्य प्राकृतिक आपदाओं का सामना करता है, ऐसी परिस्थितियां पहले भी विद्यमान हुआ करती थी। सत्रह सौ तिरासी में बिहार में पड़े भीषण अकाल का सामना करने हेतु अनाज के भंडारण के लिए पटना में गोल घर का निर्माण करवाया गया था। तो कहां पर करवाया गया था भाई? पटना में गोल घर का निर्माण करवाया गया था सत्रह सौ तिरासी में बिहार में भीषण अकाल का सामना करने के लिए। इस समय गवर्नर जनरल कौन है अंग्रेजों में? तो इस समय बंगाल के गवर्नर जनरल हैं वॉरेन हेस्टिंग्स, 1773 से 1785 तक। आपको पता है कि अंग्रेजों ने अपनी हित की पूर्ति करने के लिए मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया था, परंतु वह उनकी अपेक्षाओं पर खरा नहीं उतरा। फिर क्या किया गया, मीर जाफर को हटा करके मीर कासिम को बना दिया गया। मीर कासिम भी बड़ा स्वतंत्रता प्रिय टाइप का आदमी था। उसने क्या किया, उसने देवपाल की तरह क्या किया भाई, अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से हटाकर कहां लेकर चला गया, मुंगेर, बिहार के मुंगेर में। तो जो तोप उप का कारखाना टाइप का जो बनाता है, बारूद का कारखाना, वो मुंगेर में जो देखने को मिलता है वो इसी की देन है मीर कासिम की। अंग्रेजों की नीतियों से असंतुष्ट अवध का नवाब शुजाउद्दौला, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय जिसको अली गौहर भी कहा जाता है, और चूंकि मीर कासिम से भी क्या थे, मीर कासिम से भी अंग्रेज नाखुशी थे, तो आप देखिएगा तो मीर कासिम को भी उस पद से हटा दिया गया। तो जो बंगाल का पदस्थ नवाब है मीर कासिम, इन तीनों की संयुक्त सेना ने किसको, किसके साथ युद्ध कर किया, हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में कंपनी की सेना के साथ जो है वह युद्ध हुआ। कहने का मतलब है कि इधर कौन कौन है, इधर है आपका सुजाउद्दौला अवध का नवाब, साथ ही साथ शाह आलम द्वितीय, साथ ही साथ तीसरा कौन है? सुजाउद्दौला है, शाह आलम द्वितीय है और मीर कासिम है। इधर कौन है? अंग्रेजी सेना है, उसका नेतृत्व करता कौन है? हेक्टर मुनरो। तो इस प्रकार का कुछ आपको समीकरण देखने को मिल रहा है। इधर कौन है? तीन है। अवध का नवाब एन लिख दे रहा हूं, सुजाउद्दौला। दूसरा कौन है? मीर कासिम, बंगाल का नवाब, बीएन लिख दे रहा हूं, बंगाल का नवाब मीर कासिम, अपदस्थ नवाब। और उसके बाद मुगल जो नवाब है, क्या नाम है मुगल शासक का? शाह आलम द्वितीय, अली गौहर जिसको कहा जाता है। ये तीनों हैं, एक साथ मिले हैं। इधर कौन है? इधर कौन है भैया? इधर है अंग्रेज, अंग्रेजी सेना, कंपनी की सेना। और इसमें कौन है कंपनी की सेना में? हेक्टर मुनरो। कौन है भैया? Hector Munro, Hector Munro. और हेक्टर मुनरो के नेतृत्व में कंपनी की सेना है। इधर ये तीनों हैं और पराजित हो जाते हैं कौन? ये तीनों इसमें पराजित हो जाते हैं। ये तीनों जो हैं वो इसमें पराजित हो जाते हैं। कौन भैया? ये तीनों। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये तीनों। क्लियर है? चलिए, 22 अक्टूबर 1764 को यह युद्ध होता है। बहुत जगह पे 24 अक्टूबर भी देखने को मिलता है, तो बहुत में आंसर बहुत में आपको मिलेगा कि 24 अक्टूबर को हुआ था, बहुत जगह पे 22 अक्टूबर को। तो 22 अक्टूबर 1764 को बक्सर में युद्ध होता है। इस युद्ध में ऑब्वियसली अंग्रेजों की विजय हुई, शक्तिशाली सेना थी उनके पास, इस युद्ध में उन पर उनका विजय हुआ। परिणाम स्वरूप अंग्रेजों को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा, जो वर्तमान ओडिशा है, उसकी दीवानी प्राप्त हुई। मतलब टैक्सेशन वाला राइट जो है वह मिल गया अंग्रेजों को। और इसके साथ ही अंग्रेजों का भारत में राजनैतिक शक्ति के रूप में उभार हुआ। ठीक है, वैसे कहा जाता है कि भाई इतिहासकारों के द्वारा कि राजनीतिक शक्ति के तो रूप में वो कब उभर गए थे? पलासी के युद्ध के बाद। ये तो एक उनको यहां पर सोचिएगा तो यहां पर तो उनको एक बल जैसा मिल गया जब बक्सर के युद्ध में उनकी विजय हो गई, क्योंकि यहां से उनको दीवानी अधिकार भी मिल गया है।
शाह आलम द्वितीय द्वारा जो मुगल शासक है, बिहार, बंगाल तथा उड़ीसा के क्षेत्रों में लगान वसूली का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी को प्रदान प्रदान करने से बिहार में जो सामान्य प्रशासन है उस पर भी अंग्रेजों का नियंत्रण स्थापित हो गया। अप्रत्यक्ष तौर पर ही सही, लेकिन नियंत्रण तो बन ही जाएगा। अब देखिए, दीवानी राइट है और फौजदारी राइट है। अब एक राइट तुम दे दोगे तो भाई कहीं ना कहीं से वो दूसरे राइट को इन्फ्लुएंस करेगा ही करेगा। पैसा का तुम टैक्सेशन का अधिकार दे दिए, ठीक है, मान लेते हैं कि तुमने क्रिमिनल जो राइट है, मतलब क्राइम से रिलेटेड या फौजदारी से रिलेटेड जो राइट है वो नहीं दिया है, लेकिन कहीं ना कहीं वो प्रभाव वो पड़ेगा। एक तो अंग्रेजी जो कंपनी है वो काफी मजबूत है, उसके कारण भी पड़ेगा, और साथ ही साथ दो में से एक राइट तो दे ही दिए, तो एक राइट के कारण भी दूसरे पर प्रभाव पड़ता है। बिहार तथा बंगाल क्षेत्र को द्वैध प्रशासन के अंतर्गत लाया गया। इसमें क्या है भाई, इसमें भाई एक तरफ तो तुमने शासन जो है दीवानी अधिकार अंग्रेजों को दे दिए, और दूसरी तरफ जो है जैसा चल रहा था फौजदारी वैसा चल रहा है। तो और दीवानी में भी अंग्रेजों ने क्या किया कि प्रत्यक्ष तौर पर काम नहीं करते थे, उसके लिए भी उपदीवान नियुक्त कर दिया। जैसे बिहार के क्षेत्र में सिताब राय को, इधर बंगाल के क्षेत्र में रजा खान को। तो इसमें भी गेम किया कि भाई मैं क्यों सीधा सीधी लोगों के सामने बुरा बनने जाऊं, मैं किसी को सामने रख देता हूं, मतलब दूसरे के कंधे पर रखकर बंदूक चलाने का काम अंग्रेजों से बढ़िया कोई नहीं जानता था, क्योंकि उनको पता था कि सीधा सीधी हम अगर जनता के सामने आ जाएंगे तो जनता में विद्रोह का उमार हो जाएगा। तो इसीलिए भाई दूसरे के कंधे पर रखकर ही बंदूक चला दो। क्लियर है? सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में लागू अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली में आप देखेंगे बिहार को भी सम्मिलित किया गया। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में गवर्नर जनरल हैं कॉर्नवालिस, और उन्होंने स्थायी बंदोबस्त प्रणाली बिहार में लागू की। स्थायी बंदोबस्त का मतलब क्या होता है? परमानेंट सेटलमेंट, जिसमें बंगाल, बिहार और उड़ीसा की आप देखेंगे तो वहां पर मुख्य तौर पर स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था। जिसमें होता क्या था, तो देखिए इसमें है क्या कि मान लेते हैं कि ये है ईस्ट इंडिया कंपनी, ये कौन है, यहां पर क्या है, यहां पर देख लीजिए जमींदार हैं, बाबू जमींदार, पापा हमारे जमींदार हैं। यहां कौन है, किसान है, पीजेंट्स, किसान हैं। भैया हमें जो है किसान से सीधा मतलब नहीं है इनको, ठीक है, लो मैं कर कैसे वसूलूंगा, तुम इनको दो, ठीक है, और इनसे मैं वसूलूंगा, समझ रहे हैं। तो ये स्थायी बंदोबस्त था जिसमें इनको बेचारों को 11% और इनको 89% मिल जाता था। मतलब 100 रुपए अगर कोई दे रहा है किसान तो 11 रुपए जमींदार को और नवासी रुपया अंग्रेजों को मिलेगा। थोड़ी स्थायी टाइप की व्यवस्था थी। सत्रह सौ तिरानवे में इसको कॉर्नवालिस, जो उस समय का गवर्नर जनरल था, उसके द्वारा लाया गया था। कॉर्नवालिस का समयकाल सत्रह सौ छियासी से सत्रह सौ तिरानवे, याद रखिएगा, ठीक है।
चलिए अब देखिएगा तो जो है स्थानीय क्षेत्रों में, यूपी बिहार के स्थानीय क्षेत्रों में भी विरोध होता है। तो काशी के चैत सिंह एक कोई है, व्यक्ति है, राजा है वहां के, उनके विद्रोह से प्रेरित होकर सत्रह सौ अस्सी इक्यासी में पटना के कुछ जमींदारों ने भी विद्रोह का असफल प्रयास किया है। मतलब असफल प्रयास मतलब उसमें सफल ना हो पाए, ठीक है, लेकिन कोशिश किया। जैसे हम लोग भी कभी-कभी करते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन कभी-कभी प्रीलिम्स नहीं निकल जाता है, तो असफल प्रयास है। सफल प्रयास होगा कि कोशिश करने के बाद वो एग्जाम निकल गया। अंग्रेजों द्वारा बिहार में फौजदारी प्रशासन को, फौजदारी मतलब क्राइम रिलेटेड मामला, अपने अधिकार में लेने के बाद आप देखेंगे चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट प्रथम अंग्रेज मजिस्ट्रेट के रूप में काम करने लगे। चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट, नाम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट। फौजदारी के बाद भाई ऑब्वियसली बात है मजिस्ट्रेट बनाना पड़ेगा कि क्योंकि क्राइम रिलेटेड मामला आ गया है। अब अब देखिएगा तो कुछ कुछ देखा जाए प्रशासनिक परिवर्तन, इसमें भी आपको कुछ दिखेगा। आधुनिक काल में बिहार में प्रशासनिक परिवर्तन देखेंगे तो 1865 के समय पर क्या हुआ है, पटना और गया को अलग-अलग जिलों में संगठित किया गया 1865 के समय में। 1866 के समय में क्या हुआ है, सारण जिले को पृथक कर चंपारण जिले का निर्माण किया गया। ये कब किया गया है, 1866 में। अठारह सौ उनहत्तर में क्या हुआ, पटना जिले के कुछ क्षेत्र को तिरहुत में मिलाया गया, ये अठारह सौ उनहत्तर में हुआ है। उसके बाद 1875 में क्या हुआ है, तिरहुत को मुजफ्फरपुर तथा दरभंगा नामक दो इकाइयों में विभाजित किया गया है। तो देखिए ये सब क्रम है जो प्रशासनिक चीजें हैं, ये आपको याद रखना है कि भाई पटना जिले के कुछ क्षेत्र को तिरहुत वाला जो इलाका है उसमें मिला दिया गया और तिरहुत को मुजफ्फर तथा दरभंगा नामक दो इकाइयों में विभाजित किया गया। क्लास के शुरुआत में ही मैंने आपको बताया कि भाई तिरहुत में, तिरहुत भी जो है अब एक आपको नाइन डिविजन्स में से एक है, नौ प्रमंडलों में से। अब आ जाइए थोड़ा सा ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध जो विद्रोह हुआ उसमें, कि मैंने इसके लिए ऐसे अलग से भी क्लास ली है, उसको भी देख सकते हैं। एक साथ देखिए, एक साथ का मजा ही कुछ और है, पता ही है आपको। तो देखिए 1770 से 1800 ईस्वी के मध्य बिहार के मुख्य सोरा उत्पादक केंद्रों में कौन है, तिरहुत। तिरहुत का इलाका, तिरहुत का अब आपको पता है दरभंगा मधुबनी वाला तो इलाका है, लेकिन बाद में देखिएगा, यहां पर देखिएगा तो क्या किया गया है, मुजफ्फरपुर तथा दरभंगा को अलग अलग विभाजित कर दिया गया तिरहुत को, ठीक है। ये 1875 का समयकाल है।
ठीक है, तो तिरहुत, हाजीपुर, सारण और पूर्णिया में हुआ था। ये जो चीजें हैं ये यहाँ पर हुई हैं 1770 से 1780 के बीच। लेकिन है क्या कि देखिए बिहार में मुख्य सोरा उत्पादक तो ये थे नोनिया समुदाय के लोग, लेकिन बात क्या थी कि भाई अंग्रेजों से जो पैसा मिलता था वो बड़ा कम अमाउंट का होता था। अब ये लोग क्या करने लगे, दूसरे को भी सोरा बेचने लगे, और ये बात अंग्रेजों को पसंद नहीं आई। इस बात के कारण ही आप देखेंगे तो एक घटना घटती है कि भाई अंग्रेजों के द्वारा इनका व्यापक तौर पर बड़े बुरे तरीके से इन पर दमन किया जाता है इस समुदाय के लोगों पर, और जिसके कारण नोनिया विद्रोह होता है। देखिएगा तो सोरा का जो है ये लोग बनाते थे। अब सोरा बनाने का प्रयोग पता है आपको बारूद बनाने में किया जाता है, और उसके बाद जो आसामी थे, जो बिचौलिए थे, वो ब्रिटिश कारखानों को वो सोरा ले जाकर देते थे, लेकिन उनको जो है उनको बहुत कम मूल्य मिलता था, 12 से 15 आना में देते थे, जबकि अन्य व्यापारी जो कंपनी से संबंधित नहीं थे 3 से 4 रुपए प्रति मन सोरा देते थे। अब सोचिए भाई, एक मन सोरा का मूल्य जो है अंग्रेज कितना कम में दे रहे हैं, आना में दे रहे हैं, और दूसरे जो व्यापारी जो अंग्रेजों से संबंधित नहीं थे वो 3 से 4 रुपए प्रति मन सोरा देते थे। और इसीलिए क्या हुआ, गुप्त तरीके से नोनिया समुदाय ने भी क्या किया भाई कि तुम मुझे बेवकूफ बना रहे हो, तुम मुझे कम दाम दे रहे हो, तो अन्य व्यापारियों को वो देने लगे, जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने उन पर क्रूरतापूर्वक कार्रवाई की और जिसका नोनिया समुदाय ने प्रबल विरोध किया। लेकिन अंग्रेजों की शक्ति आपको पता है काफी अत्यधिक थी, इन्होंने इनको दबा दिया। अब आ जाइए तमाड़ विद्रोह में। तमाड़ विद्रोह 1789 से 1794 के बीच छोटा नागपुर की उरांव जनजातियों के द्वारा जमींदारों के शोषण के विरुद्ध यह विद्रोह किया गया। तो छोटा नागपुर जो झारखंड का इलाका है, वहां पर उरांव जनजातियों के द्वारा, उरांव जनजातियों द्वारा जमींदार के शोषण के विरुद्ध, मीन्स जमींदारों के द्वारा वहां पर शोषण की जाती थी उरांव जनजातियों के लोगों को, उसके विरुद्ध ही उरांव जनजातियों ने यहां पर तमाड़ विद्रोह किया है और इसे तामड़ विद्रोह भी कहा गया है। तमाड़, तामड़ जो बोलिए। वहाबी आंदोलन, आपको पता है कि भाई वहाबी आंदोलन इस्लाम की एक प्रमुख शाखा है। सऊदी अरबिया के अब्दुल वहाब इसके प्रवर्तक हैं, लेकिन फाइनली आप देखिएगा तो भारत में इसके प्रवर्तक कौन है? सर सैयद अहमद बरेलवी, जो उत्तर प्रदेश के रायबरेली के हैं। इसके बाद आपको दिखेगा कि पटना इस वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र है। वहाबी आंदोलन का मुख्य उद्देश्य इस्लाम में सुधार करना था, सामाजिक सुधार था। वो चाहते थे कि किसी भी पाश्चात्य धर्म का प्रभाव इस्लाम पर न पड़े।
और इसी कारण से, चूंकि पाश्चात्य धर्म का प्रभाव वो पड़ना पड़ता देखना नहीं चाहते थे, इसी कारण से वो क्या हुए, धीरे धीरे अंग्रेजों के विरुद्ध हो गए, क्योंकि अंग्रेजों का, का प्रभाव तो पड़ता ही, तो धीरे धीरे अंग्रेजी सत्ता के विरुद्ध होने के पीछे का रीजन उनका जो ये सामाजिक सुधार जो उनका इस्लामों में उद्देश्य था वही बन गया। ठीक है, तो ऐसा आप मान सकते हैं कि भाई उसकी अंग्रेजी या फिर जो वेस्टर्न कल्चर का प्रभाव न पड़ जाए, इसीलिए वो लोग अंग्रेजी अंग्रेजों का विरोध करने लगे और धीरे धीरे कालांतर में अंग्रेजी सत्ता के विरोधी भी ये लोग हो गए हैं। मुख्य केंद्र इसका बिहार है, हालांकि उत्तर पश्चिमी प्रांत सीतना भी इसका एक प्रमुख केंद्र रहा है अफगानिस्तान पाकिस्तान के पास। ठीक है, ये सब मैंने आपको बता दिया। सैयद अहमद बरेलवी 1821 ईस्वी में पटना गए, जहां उन्होंने वहाबी आंदोलन के बेहतर संचालन के लिए चार खलीफाओं की नियुक्ति की, विलायत अली, इनायत अली, मोहम्मद हुसैन और फरहात हुसैन। बरेलवी ने शाह मोहम्मद हुसैन को पटना में अपना प्रमुख प्रतिनिधि नियुक्त किया। 1822 से 68 तक पटना वहाबी आंदोलन का प्रमुख केंद्र रहा, जिसके प्रमुख नेता विलायत अली और उसके बाद उसके बाद उनके भाई इनायत अली थे। अब आ जाइए कोल विद्रोह 1831 1832, इसका समयकाल है कोल विद्रोह का। तो कोल विद्रोह 1831 1832 ये कहां हुआ है, इलाका कौन सा है? छोटा नागपुर का इलाका है, इलाका है छोटा नागपुर का, छोटा नागपुर का। मुंडा, उरांव, हो, महाली आदि जनजातियां निवास करती थी छोटा नागपुर क्षेत्र में, और इन्हें मैदानी लोग क्या बोलते थे? कोल, कोल बोलते थे। कंपनी शासन के शासन के शोषक इस विद्रोह का एक अन्य कारण भी था। तो कंपनी शासन का जो शोषण था, कंपनियों के द्वारा जो शोषण किया जाता था इन लोगों पर, जमींदारों के द्वारा जो शोषण किया जाता था, इन लोगों की जो संस्कृति पर जो प्रभाव पड़ रहा था, उसके कारण ही आप देखेंगे तो इन लोगों का विद्रोह जो है वो काफी आपको बड़े स्तर पर दिखाई पड़ेगा। यहां पर देखिएगा तो ब्रिटिश सरकार ने यहां पर देखिएगा जो एक कर लगाया था, शोषक कर, वो भी इसके लिए एक उत्तरदायी था। ये कर है, चर नहीं कर है, वह भी इसके लिए उत्तरदायी था। चावल की शराब जिसको हड़िया कहा जाता है, हड़िया के उत्पादन पर शुल्क लगा दिया गया था, जिसे आदिवासी अपने उपयोग के लिए ही तैयार करते थे। और उस पर अगर आप कर लगा दीजिएगा जिसको ये लोग अपना उपयोग के लिए तैयार कर रहा है, तो सब आपको पीटेगा। तो वैसे ही हुआ, इन लोगों ने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोह किया। नेतृत्वकर्ता बुद्धो भगत थे, बुद्धो भगत।
इन्होंने इसमें भीषण संघर्ष किया। इस संघर्ष में बुद्धो भगत सहित हजारों विद्रोही मारे गए और बुद्धो भगत के पश्चात गंगा नारायण ने 1832 ईस्वी में इस विद्रोह का नेतृत्व किया है और यह विद्रोह रुक रुक तक कर 1848 ईस्वी तक चलता रहा। हालांकि अंग्रेजों ने इसका कालांतर में कुछ समय के बाद दमन कर दिया। अब आ जाइए संथाल विद्रोह में। तो संथाल जनजाति के लोगों ने कंपनी सरकार के अमानवीय कानूनों, पुलिस, ठेकेदार तथा दीकू, दीकू कौन होते हैं? बाहरी लोग, तो इनके खिलाफ जो है वो विद्रोह किया, बाहरी लोगों के खिलाफ, क्योंकि उनकी संस्कृति को ये लोग प्रभावित करते थे। कानून जो कंपनी सरकार ने बनाई थी, पुलिस क्योंकि उन पर शोषण का काम पुलिस करती थी, ठेकेदार, ये सब उनकी संस्कृति, उनकी जमीन, इन सब सबको छीनने का काम करते थे ये लोग। तो इस कारण से संथाल जनजाति ने इन पर इनका विद्रोह किया। बिहार के भागलपुर से लेकर राजमहल तक संथाल बसावट क्षेत्र को दामिनी कोह का नाम दिया गया है और इस पूरे क्षेत्र में आपको इस आंदोलन का प्रभाव देखने को मिलता है। इस आंदोलन के प्रमुख नेता कौन है? सिद्धू कान्हो, चांद और भैरव महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ब्रिटिश सरकार द्वारा बलपूर्वक इस आंदोलन का दमन कर दिया गया। ब्रिटिश सरकार के द्वारा पुलिस द्वारा गोली मारकर हत्या कर दी गई। किसकी किसकी? चांद और भैरव की। और सिद्धू और कान्हो जो अन्य दो प्रमुख नेता हैं उनको फांसी दे दी गई। तो ये है संथाल विद्रोह। अब इसके बाद आ जाएगा लोटा विद्रोह। लोटा विद्रोह कब है? 1856 में। कहाँ के कैदियों के द्वारा? मुजफ्फरपुर जेल के कैदियों के द्वारा किया गया। होता क्या था कि भाई पीतल के लोटा के जगह पर कैदियों को क्या दिया जाने लगा? मिट्टी का लोटा। इसके कारण कैदियों ने क्या कर दिया भाई? विद्रोह कर दिया। अठारह ईस्वी की क्रांति और बिहार हम लोग लास्ट में फिर देखेंगे। अभी कुछ उसमें मुंडा विद्रोह भी हम लोग इसमें लास्ट में देखने का प्रयास करेंगे। मुंडा विद्रोह भी काफी इंपॉर्टेंट होगा। क्लियर है? तो आप लोग को सेशन समझ में आ रहा है कि बस क्या लग रहा है? कमेंट तो कर ही नहीं पा रहे हैं आप लोग। कोई बात नहीं, मजा आ रहा होगा, हमें तो आ रहा है। चलते चलते हमारी हालत खराब है, छः छः घंटे, पाँच पाँच घंटे। चलिए कोई बात नहीं, सब जीवन है, आप लोग भी संघर्ष करिए, सफलता जरूर मिलेगी। अठारह ईस्वी की क्रांति तथा बिहार, आप देखिएगा तो बिहार से संबंधित बात कर रहा हूं, ध्यान देना है, ऐसा नहीं सोच लीजिएगा कि भारत के संबंध में बात हो रही है, बिहार के संबंध में ही बात हो रही है। भारत में अंग्रेजों के विरुद्ध सबसे जन जो सशक्त जन आंदोलन कब है? अठारह का जन आंदोलन रहा है। इस क्रांति में बिहार की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। बिहार की महत्वपूर्ण भूमिका इस क्रांति में रही। 12 जून अठारह को तत्कालीन बिहार के देवघर जिले के रोहिणी ग्राम में सेना की बत्तीसवीं रेजिमेंट ने विद्रोह कर दिया। तो 12 जून अठारह को तत्कालीन बिहार के देवघर जिले के रोहिणी ग्राम में सेना की बत्तीसवीं रेजिमेंट ने विद्रोह कर दिया। बत्तीसवीं रेजिमेंट में कार्यरत सैनिकों ने मेजर नॉर्मन लेस्ली थे तथा सहायक है डॉक्टर सार्जेंट डॉक्टर ग्रांट की हत्या कर दी। तो ये ध्यान देना है, इसमें जो है आपको सबसे पहला सवाल ये पूछा जा सकता है कि जो जो सबसे पहले कहां पर यह विद्रोह प्रारंभ हुआ? तो बिहार में देखा जाए तो देवघर जिले के रोहिणी ग्राम में, रोहिणी ग्राम में, ये कहां पर है वर्तमान में? तो ये झारखंड में पड़ जाएगा, देवघर में, ठीक है। 16 जून अठारह को तीन सैनिकों को फांसी दी गई और बत्तीसवीं बत्तीसवीं रेजिमेंट के कार्यालय को कहां से कहां? रोहिणी से भागलपुर स्थानांतरित कर दिया गया। अंग्रेजी सरकार भी सोच रहा था कि भाई इस तरह से लोग विद्रोह मार देता है, अभी लोग को थोड़ा सा यहां से खेदो, नहीं तो भी लोग जो है सो हम लोगों को ही खेद देगा। तो वही काम किया। और इस समय पटना के कमिश्नर कौन थे? विलियम, ठीक है, विलियम थे। <clears throat> तथा दानापुर स्थित जो मुख्यालय है वो मेजर जनरल लोआयट के नियंत्रण में था। ये सब याद रखिएगा, नाम है, अब इसमें कोई, कोई क्या स्पेशल बता दे। पटना सिटी में विद्रोह का नेतृत्व एक स्थानीय पुस्तक विक्रेता पीर अली कर रहे थे। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछा जा सकता है परीक्षा में कि भाई पटना स्थित जो विद्रोह है उसके नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो पीर अली थे। जिस प्रकार से जगदीशपुर का नेतृत्वकर्ता देखा जाता है, बिहार का नेतृत्वकर्ता आप देखते हैं कि कौन थे? वीर कुंवर सिंह थे। उसी प्रकार पटना में कौन थे? पीर अली। <coughs> पीर अली ने अंग्रेज अधिकारी डॉक्टर आर लॉयल एवं उसके सहयोगी सैनिक की हत्या कर दी। अब इस पे देखिएगा तो क्या होगा, जब ऐसा कुछ करेंगे तो अंग्रेजों को ही भाएगा नहीं भाएगा। तो अंग्रेजी अंग्रेज क्या बोलेंगे? अंग्रेज कहेंगे कि भैया इस व्यक्ति को सबसे पहले फांसी दो, ये हमें ही चुनौती दे रहा है। तो उस समय उस समय कौन था कमिश्नर? दर्जी था, क्या नाम था उसका? टेलर, ठीक है। उसने विद्रोह का दमन कर दिया पटना के कमिश्नर ने फाइनली। और आप देखेंगे तो पीर अली को जो है गिरफ्तार कर लिया और फांसी दे दी गई, ठीक है। उसके बाद दानापुर सैनिक मुख्यालयों में भी क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन में कंपनी के विरुद्ध विद्रोह कर दिया जुलाई अठारह सौ सत्तावन में। और ये सैनिक कहां तक पहुंच गए? अब पहुंच गए असली व्यक्ति के पास। कहां तक? जगदीशपुर तक, भोजपुर जगदीशपुर तक ये पहुंच गए। और वहां के जमींदार कौन थे? जमींदार थे कुंवर सिंह। उनसे कहा कि भैया हमारे विद्रोह का आप नेतृत्व कर लीजिए, तब जाकर अंग्रेजी जो है, ये हुकूमत जो है, इससे हम लोग को शांति मिल सकेगी, इसको हम लोग समाप्त कर पाएंगे। हालांकि अंग्रेजों ने बहुत प्रयास किया कि वीर कुंवर सिंह इस नेतृत्व कर, नेतृत्व की भूमिका को न ले, नेतृत्वकर्ता की भूमिका में न आए, ऐसा बहुत प्रयास किया गया। परिणाम स्वरूप अंग्रेजों से असंतुष्ट होकर कुंवर सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व अपने हाथ में ले लिया। अब आया असली मजा। इस विद्रोह में कुंवर सिंह के छोटे भाई अमर सिंह ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कुंवर सिंह ने जगदीशपुर किले में बंदूक एवं गोला बारूद बनाने का कारखाना स्थापित किया। बोला कि भाई तुम जो है सामान्य बात से तो समझ नहीं रहे, तुम बंदूक गोला का इस्तेमाल करते हो तो लो हम भी जो है उसको स्थापित कर लेते हैं, हम काहे पीछे रहेंगे। तो भाई अंग्रेजों से लड़ने के लिए यह जरूरी भी था और कुंवर सिंह ने यह काम किया भी। उन्होंने सैनिकों का नेतृत्व करते हुए आरा क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। आरा क्षेत्र पर अधिकार कर लिया सैनिकों का नेतृत्व करते हुए। आरा को विद्रोही सैनिकों के अधिकार से मुक्त करवाने गए कैप्टन डनवर की इस संघर्ष में मृत्यु हो गई। ठीक है, ये बात आप ध्यान दीजिएगा। और कुंवर सिंह छापामार युद्ध में कुशल थे। तो कैप्टन डनवर का जो संबंध है वो आरा को विद्रोही सैनिकों से के अधिकार से मुक्त कराने के दौरान है आरा क्षेत्र को। <coughs> तो अगर ये सवाल पूछे तो ध्यान दीजिएगा। अंग्रेजों से संघर्ष के दौरान उनके हाथ में तोप का गोला लग गया, जिससे संक्रमण फैल जाने के कारण उन्होंने अपना एक हाथ काट कर अलग कर दिया। सोचिए क्या शक्ति है इस व्यक्ति में कि अपना एक हाथ काट कर अलग कर दिया है इन्होंने। 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को कुंवर सिंह की मृत्यु के पश्चात उनके छोटे भाई अमर सिंह ने अंग्रेजों के विरुद्ध जो है युद्ध में, विरुद्ध विद्रोह में अब जो है वो कमान संभाल ली। अमर सिंह जगदीशपुर में एक समानांतर सरकार की स्थापना करते हैं। समानांतर मतलब होता है पैरेलल गवर्नमेंट। हम उस सरकार की बात क्यों मानेंगे, मेरा हम अपना एक अलग सरकार बनाएंगे। और इसके प्रमुख किसको बनाया था उन्होंने? हरकिशन सिंह को। लिखा भी हुआ है अमर सिंह के भाई हरकिशन सिंह इस सरकार के प्रमुख थे। बाद में अमर सिंह को गिरफ्तार कर गोरखपुर जेल भेज दिया गया, जहां पर उनकी मृत्यु हो गई। तो उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में लंबी बीमारी के कारण अमर सिंह की मृत्यु हो गई, जो वीर कुंवर सिंह के भाई थे।
अब आ जाइए मुंडा विद्रोह, एक विद्रोह बच गया था, उसके बीच में अठारह की क्रांति आ गई, क्योंकि उसके पहले तक हम लोगों ने लोटा विद्रोह पढ़ लिया, लेकिन उसके बाद एक विद्रोह बढ़ गया, बच गया था, क्योंकि क्योंकि ये काफी बाद में हुआ है, अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ के समय में यह विद्रोह आपको देखने को मिलता है। तो यह विद्रोह जो प्रसिद्ध मुंडा विद्रोह है, यह किसके नेतृत्व में आया है? <coughs> बिरसा मुंडा के नेतृत्व में। इसमें क्या थी व्यवस्था? इसमें देखिए उनकी जो एक पारंपरिक भूमि संबंधी जो खुटकटी व्यवस्था थी उसमें को जमींदारी व्यवस्था में उसमें परिवर्तन कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप देखिएगा तो मुंडाओं ने आंदोलन किया, मुंडाओं ने उसके खिलाफ जो है वो विद्रोह किया है। बिरसा मुंडा का जन्म 15 नवंबर 1875 को झारखंड प्रदेश में रांची के उलिहाती गांव में हुआ था। यह बात आपको ध्यान में रखनी है कि उनका जन्म 15 नवंबर 1875 को हुआ था। मतलब भाग्य से मेरा भी जन्म दिन जो है वो सेम ही है, 15 नवंबर ही है, लेकिन ये वाला जो बगल वाला है ना 1875, ये नहीं है। तो और इसी दिन देखिएगा झारखंड भी बना है, तो बड़ा अच्छे तरीके से मेरे को याद रहता है। आज जब स्टार्टिंग में पढ़ाया होगा तो मैंने तीन चार बार 15 नवंबर बोल दिया है, क्योंकि मुझे याद है मेरा ही जन्मदिन के दिन बना है। इन्हें मिशनरियों, जो ईसाई मिशनरी हैं, उनके द्वारा शिक्षा प्राप्त हुई थी। ये अपने आप को मानते थे कि इनको जो है ईश्वर ने, अल्लाह ने क्यों भेजा है, इसको ईश्वर अल्लाह ने भेजा है कि भाई आप लोगों की भलाई करें। ये धरती अब्बा, अपने आप को धरती अब्बा के नाम से भी इनको जनता पुकारती थी। ठीक है, चलिए आगे आ जाइए। वह जर्मन मिशनरियों के प्रभाव में आकर ईसाई बन गए थे। ऐसा माना जाता है कि वह जर्मन मिशनरियों के प्रभाव में आकर ईसाई बन गए थे और उसके बाद इसके अतिरिक्त वैष्णव धर्म से भी वह काफी प्रभावित थे। ठीक है, तो वैष्णव धर्म से भी प्रभावित थे, ईसाई भी बन गए थे जर्मन मिशनरियों के प्रभाव में आकर। क्लियर है? चलिए, बिरसा मुंडा ने एकेश्वरवाद की स्थापना पर काफी बल दिया कि एक ही ईश्वर है, इस स्थापना पर बिरसा मुंडा ने काफी ज्यादा बल दिया है। यह बात ध्यान रखनी है। एक मान्यता के अनुसार अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में बिरसा को परमेश्वर के दर्शन हुए और वह पैगंबर होने का दावा करने लगे, कहने लगे कि भाई उनके पास लोगों को निरोग करने की शक्ति प्राप्त है। अब जब ऐसी शक्ति किसी के पास होती है तो ऑब्वियसली आप जो समझेंगे तो उसको धरती पर भगवान ही माना जाएगा। तो यह धरती अब्बा इनको लोग पुकारते थे। मुंडा जनजाति में सामूहिक खेती की परंपरा थी।
पर जमींदार, ठेकेदार, बनियों एवं महाजनों ने अंग्रेजों के संरक्षण में आक्रमण करना प्रारंभ कर दिया, जिसके परिणाम स्वरूप 1899 में आप देखेंगे तो मुंडाओं ने भी इसके परिणाम स्वरूप भाग लिया। इस विद्रोह में मुंडा स्त्रियों ने भी भाग लिया था। तो मुंडा स्त्रियों ने भी इस विद्रोह में भाग लिया था। 1900 ईस्वी में आप देखेंगे विद्रोहियों ने पुलिस को निशाना बनाया, परंतु जनवरी 1900 में सैलिर कैप पहाड़ी पर ब्रिटिश सेना के द्वारा जो है वो वो लोग पराजित हो गए और बिरसा कुछ समय के बाद पकड़े गए और उनकी मृत्यु जेल में ही हो गई। उसकी, उनकी मृत्यु के पश्चात यह विद्रोह शांत हो गया। कांग्रेस की स्थापना तथा बिहार। अब आएंगे कांग्रेस की स्थापना तथा बिहार पे। कांग्रेस की स्थापना कब हुई है? 28 दिसंबर 1885 को बंबई के गोकुलदास संस्कृत विद्यालय में अंग्रेज एओ ह्यूम के द्वारा कांग्रेस की स्थापना की गई, जिसके प्रथम अध्यक्ष कौन बने थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी। तो व्योमेश चंद्र बैनर्जी इसके प्रथम अध्यक्ष बने थे। कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि पहले वाले सेशन में, सबसे फर्स्ट सेशन में कांग्रेस के किसी भी प्रतिनिधि, कोई भी प्रतिनिधि बिहार का नहीं था। यह भी आपको ध्यान में रखना है। कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में बिहार के 31 प्रतिनिधि थे, जबकि तृतीय अधिवेशन में बिहार के मात्र दो प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। <coughs> कांग्रेस का सत्ताईसवां, अठारह सौ पचासी से सत्ताईसवां जोड़ लीजिए 1912 होगा, और सैंतीसवां दोनों बिहार में हुआ था, तो 1912 वाला हुआ था प्रथम अधिवेशन बांकीपुर पटना में, जिसके अध्यक्ष कौन थे? आर एन माधोलकर, रघुनाथ सिंह माधोलकर। 1922 में किया गया था कांग्रेस के सैंतीसवां अधिवेशन, कहां पर? बिहार के गया में, जिसके अध्यक्ष कौन थे? चितरंजन दास। यहीं पर आप देखेंगे स्वराज पार्टी का भी गठन हुआ है, जिन्होंने कहा कि भैया हम लोग विधायिका में प्रवेश पाकर अंग्रेजी सरकार का विद्रोह करेंगे। और कुछ लोग थे जो चाहते थे कि नहीं भाई, हम विधायिका में रहकर जो है वो यह प्रवेश नहीं करेंगे, हम लोग विधायिका में रहकर यह विद्रोह नहीं करेंगे, हम लोग विधायिका में बाहर से ही हम लोग जो है वो अंग्रेजी सरकार का विद्रोह करेंगे, ऐसा कुछ लोगों का मानना था। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पटना अधिवेशन, सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ? बांकीपुर पटना में। स्थान कौन सा है? 1912 है। वर्ष 1912 है। अध्यक्ष कौन है? आर एन माधोलकर। इसको एक ग्राफ में बना दिया है ताकि आप लोगों के लिए आसान रहेगा। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार के कृषकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। बिहार में किसान आंदोलन में हम लोग पढ़ रहे हैं। और 19वीं सदी के उत्तरार्ध में आप देखेंगे तो बृहत पैमाने पर बंगाल के बगान मालिकों ने बिहार के किसानों का शोषण किया, जिसके फलस्वरूप किसानों ने अठारह ईस्वी में पडौल जगह है वहां पर विद्रोह कर दिया। दरभंगा के राजा की शोषणकारी नीतियों के खिलाफ कृषकों ने अठारह में भी विद्रोह किया है। ये छोटे छोटे विद्रोह हैं जो आपको देखने को मिलते हैं। चंपारण सत्याग्रह के साथ बिहार में किसान आंदोलन संगठित रूप से प्रारंभ हो गया है चंपारण सत्याग्रह के साथ। ठीक है, उसके बाद देखिएगा तो वर्ष 1917 ईस्वी में गांधी जी के नेतृत्व में नील उत्पादक किसानों ने तीन कठिया प्रथा के विरोध में आंदोलन किया है। तीन कठिया प्रथा के विरोध में यह आंदोलन हुआ है। तीन कठिया में क्या था भाई? 20 कट्ठे लैंड में से तीन कट्ठे लैंड में आपको करनी है नील की खेती। तो 20 कट्ठे लैंड में से तीन कट्ठे लैंड में आपको नील की खेती करनी है। और यह अंग्रेजों की एक तरह से मनमानी थी। जो भी किसान इस बात को नहीं मानता था उसको अंग्रेज क्या बोलते थे? उसको जो अंग्रेज है वह यह मानते थे कि मतलब उन पर ज्यादा जो है उनको कुछ टैक्स या कुछ कर उन पर आबकारी लगाया जाता था। तो ये कुछ बातें थी। ठीक है, अब देखिएगा थोड़ा किसान सभा के बारे में देख लिया जाए कि बिहार में मुंगेर में 1922-23 ईस्वी में शाह मोहम्मद की अध्यक्षता में किसान सभा का गठन किया गया। तो ये बात याद रखिएगा कि 1922-23 में शाह मोहम्मद की अध्यक्षता में किसान सभा का गठन किया गया। श्री कृष्ण सिंह को उपाध्यक्ष तथा सिद्धेश्वरी चौधरी को और नंद कुमार सिंह को सचिव बनाया गया। ये नाम आपको याद रखना पड़ेगा, ये तो कोई उपाय नहीं है, इसके इतर कोई आपके पास उपाय नहीं बचा है।
भूमिहार किसानों को संगठित करने के उद्देश्य से स्वामी सहजानंद सरस्वती ने बेहटा में एक आश्रम की स्थापना की कि भाई जो भी कृषक है उनको एक संगठित किया जाए और ताकि जो है फिर अपनी आवाज को हम लोग बुलंद कर पाएंगे। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में बिहार प्रांतीय किसान सभा की स्थापना सोनपुर मेले में की गई तथा इसके सचिव थे श्री कृष्ण सिंह, इनके सचिव बनाए गए। किसान आंदोलन को प्रसारित करने के लिए राहुल सांकृत्यायन, कार्यानंद शर्मा तथा पंचानंद शर्मा ने महत्वपूर्ण योगदान इसके लिए दिया है। अन्नवारी क्षेत्र में देखेंगे किसानों के आंदोलन का नेतृत्व राहुल सांकृत्यायन ने दरभंगा व सारण में यमुना कार्थी और गया में यदुनंदन शर्मा ने किया है। तो देखिए ये सब नेतृत्व करता है, किसानों के नेता हैं जो विभिन्न क्षेत्रों में क्या करते हैं, जो विभिन्न क्षेत्रों में किसान आंदोलन का नेतृत्व करते हैं, ये उस प्रकार के नेता हैं। अब देखिएगा तो बिहार में किसान आंदोलन को गति प्रदान करने के उद्देश्य से वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बिहार की यात्रा की। यह वर्ष उन्नीस सौ उनतीस का समय है जब सरदार वल्लभ भाई पटेल क्रांतिकारी मतलब किसानों किसान आंदोलन को थोड़ा सा बल मिल जाए इसके लिए वो बिहार की यात्रा करते हैं। और देखिएगा तो द्वितीय बिहार किसान प्रांत बिहार प्रांतीय किसान सभा का आयोजन गया में उनतीस तीस अगस्त उन्नीस सौ चौंतीस को पुरुषोत्तम दास टंडन की अध्यक्षता में किया गया, जबकि तृतीय सम्मेलन फिर से स्वामी सहजानंद, प्रथम और तृतीय स्वामी सहजानंद, द्वितीय पुरुषोत्तम दास टंडन 26-27 नवंबर 1935 को हाजीपुर में हुआ है। फिर आप देखेंगे तो एक महत्वपूर्ण चीजें जो आपको देखने को मिलेंगी कि यहां पर वर्ष 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा का लखनऊ में स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में किया गया गठन, जिसके सचिव प्रोफेसर एन जी रंग को बनाया गया, जो मद्रास के प्रमुख किसान नेता में से एक नेता थे। बिहार में राष्ट्रवादी भावना का विकास। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के इतिहास में अठारह सौ अंठावन और 1905 ईस्वी तक का काल भारत में राष्ट्रीयता के विकास का काल माना जाता है।
देखिए अठारह ईस्वी में कांग्रेस की स्थापना से लेकर बंगाल विभाजन तक आप देखेंगे उदारवादी विचारधारा का प्रभुत्व रहा। उदारवादी विचारधारा, वो लोग थोड़ा सा अनुनय विनय एप्लीकेशन मांग के आधार पर ब्रिटिश सरकार से मांग करते थे, मतलब नॉर्मल तरीके से, सामान्य तरीके से, और वो लोग मतलब पत्र लिखकर मांग किया, इस प्रकार से वो लोग मांग करते थे। उनका जो विचारधारा था वो काफी लिबरल थॉट्स थे उनके, जिसमें दादा भाई नौरोजी वगैरह आते हैं, वे उमेश चंद्र बनर्जी वगैरह। इंदुलाल तथा कुछ अन्य क्रांतिकारियों ने स्वदेशी आंदोलन से पूर्व बिहार आए और बिहार में क्रांतिवाद के विचारधारा का प्रभाव प्रचार प्रसार किया। तो देखिए आपको दिखेगा, एक तो दिखेगा आपको उदारवादी, एक तो दिखेगा आपको गर्मपंथी या जो उग्रवादी विचारधारा के थे, और एक जो है क्रांतिकारी भी आपको इसमें दिखेंगे। तो बहुत लोगों का ये मानना था कि भाई उदारवादी तरीके से हम लोग जो है वो मतलब स्वतंत्रता प्राप्त नहीं कर सकते, स्वशासन प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन बहुत लोगों का यह भी मानना था कि हम उदारवादी तरीके से कर सकते हैं। तो जो उदारवादियों के समर्थक थे वो उदारवादी नेता हैं, जो क्रांतिकारी टाइप के थे कि भाई हम जो है सो बंदूक की गोली पर आजादी ले सकते हैं, वो क्रांतिकारी नेता थे। तो उस समय की मांग के हिसाब से अलग अलग टाइप के नेता अलग अलग सोच रखते थे, जिसको हम लोग अभी यहां से सोच नहीं सकते क्योंकि उस समय की परिस्थिति अलग थी। स्वदेशी आंदोलन के क्रम में सर्वप्रथम बंगाल में राष्ट्रवादी, क्रांतिकारी राष्ट्रवादी भावना का विकास हुआ और अनुशीलन समिति ने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध हिंसात्मक संघर्ष की प्रेरणा दी, जिसका प्रभाव कहां पर पड़ता है? जिसका प्रभाव बिहार में पड़ता है। और इस विचारधारा के बिहार में अगर आप प्रणेता देखेंगे तो बाबाजी ठाकुर दास हैं और डॉक्टर ज्ञानेंद्र पांडे हैं तथा केदारनाथ बनर्जी हैं। तो ये सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। वर्ष 1906-7 ईस्वी में रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना पटना में बाबाजी ठाकुर दास द्वारा की गई तथा दी मदरलैंड नामक समाचार पत्र का प्रकाशन भी किया गया। इस समाचार पत्र के माध्यम से राष्ट्रवादी विचारों का प्रचार प्रसार भी देखने को मिलता है। वैसे आपसे यहां से पूछा जा सकता है कि भाई उन्नीस रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो आप कहेंगे कि पटना में रामकृष्ण सोसाइटी की स्थापना बाबाजी ठाकुर दास के द्वारा की गई थी और साथ ही साथ दी मदरलैंड नामक समाचार पत्र का प्रकाशन भी उनके द्वारा किया गया था।
वर्ष 1908 में खुदीराम बोस तथा प्रफुल्ल चाकी द्वारा मुजफ्फरपुर के जिला जज किंग्सफोर्ड पर बम फेंककर हत्या करने का प्रयास किया गया। इस बम कांड की घटना ने युवकों में क्रांतिकारी भावना का प्रसार किया। अब आप देखिएगा, मैं जैसे देखिए ये सब तो घटनाक्रम है। अब जब तक आप लोग थोड़ा सा आधुनिक बिहार, आधुनिक भारत का इतिहास नहीं पढ़िएगा तो ये जो बिहार वाला मैं बता रहा हूं ये थोड़ा रैंडम रैंडम टाइप का लगेगा। तो इसके लिए जरूरी है कि भाई आप लोग को एक बार आधुनिक बिहार के इतिहास को एक बार पढ़ लेना है, चाहे तो लेक्चर से पहले पढ़िए या लेक्चर के बाद पढ़िए। अभी मन है अभी मेरे लेक्चर को छोड़ करके पढ़ सकते हैं, क्योंकि जरूरी है कि भाई उसको नहीं पढ़िएगा तो ये समझना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा, क्योंकि ये भाई बिहार का है, आधुनिक बिहार का इतिहास है, न कि आधुनिक भारत का। ध्यान दीजिएगा। सचिंद्रनाथ सान्याल ने राष्ट्रवादी तथा क्रांतिकारी विचारों के प्रचार प्रसार के उद्देश्य से 1913 में पटना के अनुशीलन समिति की शाखा स्थापित की। सान्याल को बनारस षड्यंत्र केस के अंतर्गत आजीवन काला पानी की सजा दी गई। यह भी आपको ध्यान देना है। यहां पर देखिएगा तो इस बम कांड में क्या हुआ था, लगना था किसी और को, लग गया किसी और को, जो भाई सहानुभूति रखते थे हम लोगों से, ठीक है। प्रफुल्ल चाकी जो हैं वो मोकामा जाते समय सुसाइड कर लिए और खुदीराम बोस को फांसी दे दी गई थी। पटना में अनुशीलन समिति की शाखा की स्थापना में बंकिम चंद्र मित्र का महत्वपूर्ण योगदान है। बंकिम चंद्र मित्र का, इन्होंने वर्ष 1915 में लिबर्टी लिफलेट्स बांटा, नहीं होता स्वतंत्रता का एक पर्चा बांटा, जिसमें बिहार नेशनल कांग्रेस के कॉलेज के अखिल चंद दास गुप्ता तथा टी के घोष ने सहयोग किया। ढाका स्थित अनुशीलन समिति के कुछ सदस्य रेवती नाग के नेतृत्व में भागलपुर में तथा यदुनाथ सरकार ने युवा क्रांतिकारियों को कहां पर, बक्सर में। तो दोनों ध्यान याद रखिएगा नाम, एक यदुनाथ सरकार का और एक रेवती नाग का, एक भागलपुर में है और एक बक्सर में है। यदुनाथ साहब बक्सर में है और रेवती नाग भागलपुर में है। वैशाली निवासी वैकुंठ शुक्ल ने योगेंद्र शुक्ल के साथ मिलकर हाजीपुर में क्रांतिकारी गतिविधियों को चलाया। असहयोग आंदोलन में सम्मिलित होने के कारण वैकुंठ शुक्ल को छह माह की सजा हो गई। लाहौर षड्यंत्र के सरकारी गवाह फणींद्र घोष की हत्या वैकुंठ शुक्ल ने बेतिया में कर दी।
पुलिस ने गिरफ्तार कर मोतिहारी जेल में रखा है इनको। फिर आ, और उसके बाद 14 अप्रैल 1934 को इन्हें भी फांसी दे दी गई। तो वैकुंठ शुक्ल की को मोतिहारी जेल में रखा गया, लेकिन फाइनली उनको भी क्या कर दी गई, उनको भी फांसी दे ही दी गई फाइनली। ठीक है। मुजफ्फरपुर बम कांड, ये मैंने आपको बताया कि भाई 1908 में खुदीराम बोस व प्रफुल्ल चाकी ने जंग जज किंग्सफोर्ड की बग्घी पर बम फेंका, लेकिन वकील कैनेडी को लग गया, जिनको हमारी स्वतंत्रता संग्राम से कुछ सहानुभूति भी थी। कैनेडी की पत्नी व उनकी पुत्री की मृत्यु हो गई उसी में। और फाइनली देखेंगे तो प्रफुल्ल चाकी ने आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस को फांसी की सजा सुना दी गई। वो मोकामा जाते समय रेलवे रेल में ही सुसाइड कर लिया। खुदीराम बोस के वकील कौन थे? कालिदास बसु थे। विशेष न्यायाधीश कर्नाटक के समक्ष 9 जून 1908 से 13 जून 1908 तक सुनवाई हुई और वह सबसे कम उम्र में शहीद होने वाले एक क्रांतिकारी बन गए। इसी में आप देखिएगा तो शांति स्वरूप नारायण क्या कर रहे थे? अपने समाचार पत्र स्वराज में मुजफ्फरपुर बम कांड पर क्या रख रहे थे? लेख प्रकाशित कर रहे थे। अब उनके कारण उनको भी सजा दे दी गई कि भाई तुम सरकार के खिलाफ लेख कैसे प्रकाशित कर सकते हो। होम रूल आंदोलन तथा बिहार, आपको पता है 1916 में भारत में दो होम रूल लीग आया, एक तिलक के द्वारा और एक एनी बेसेंट के द्वारा। तो तिलक वाला अप्रैल में, एनी बेसेंट वाला सितंबर 1916 में। पुणे होम रूल लीग की स्थापना तिलक ने, मद्रास में होम रूल लीग की स्थापना एनी बेसेंट ने। और इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? स्वराज प्राप्त करना, अपना राज स्थापित करना। इस आंदोलन ने बिहार को भी व्यापक रूप से प्रभावित किया। इसमें एक प्रमुख नाम आता है मजहरुल हक का, ये याद रखिएगा। तो बांकीपुर में 16 दिसंबर 1916 को मौलाना मजहरुल लीग की अध्यक्षता में होम रूल लीग की स्थापना हुई। मुजफ्फरपुर में इसके प्रतिनिधित्व किसने किया है? जनकधारी प्रसाद ने। होम रूल लीग को प्रोत्साहित करने के लिए एनी बेसेंट 25 जुलाई 1918 को कहां आई? पटना आई थी। ठीक है। चंपारण सत्याग्रह बिहार में अब देखिए महत्वपूर्ण है चंपारण सत्याग्रह। तो चंपारण सत्याग्रह जो आपको पता है ये थोड़ा सा बिहार के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक भी बन जाता है, क्योंकि भाई चंपारण में जो आंदोलन हुआ है यह एक प्रमुख आंदोलन बनता है।
तो चंपारण सत्याग्रह 1917 का आपको पता है कि गांधी जी का प्रथम सत्याग्रह था और इसमें हुआ क्या, तो बिहार ही नहीं अपितु संपूर्ण भारतीय इतिहास की यह एक महत्वपूर्ण घटना है। यह महात्मा गांधी के द्वारा भारत में किया गया प्रथम सत्याग्रह आंदोलन था, ये ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। इसमें किसानों के शोषण से संबंधी ब्रिटिश सरकार की नीतियों का अहिंसात्मक रूप से विरोध किया गया था। ब्रिटिश सरकार के नियमों के अनुसार किसानों को अपनी भूमि के तीन बटा बीसवें हिस्से पर नील की खेती करना अनिवार्य था, जिसे तीन खटिया प्रणाली कहा जाता था, किंतु इसके बदले उन्हें कोई उचित लाभ प्राप्त नहीं होता था। आप देखिएगा तो तीन कठिया पद्धति का सिस्टम था भाई कि 20 कट्ठे लैंड में से तीन कट्ठे लैंड में तुमको नील की खेती करनी है। ये बड़ी मतलब अचंभित वाली बात है कि भाई मेरे को मन नहीं है फिर भी मैं करूं क्योंकि तुमको मन है। तो ऐसा करने के कारण ही किसानों में आक्रोश पैदा हुआ। तो चंपारण के ही एक प्रमुख नेता राजकुमार शुक्ल, मुरली भरवान के निवासी, क्या करते हैं, 1916 का लखनऊ अधिवेशन है, वहां पर वो गांधी जी से मिलते हैं और गांधी जी को चंपारण आने का न्योता देते हैं कि आप आइए और इसको संभालिए। गांधी जी कलकत्ता से पटना, मुजफ्फरपुर तथा दरभंगा होते हुए, ये रास्ता भी याद रखना है, bpsc भी पूछ देगा, कलकत्ता पटना दरभंगा, पटना दरभंगा कलकत्ता, ऐसे ऐसे घुमा घुमा के पूछेगा। 15 अप्रैल 1917 को मोतीहारी पहुंचे। चंपारण के कमिश्नर ने गांधी जी को चंपारण से जाने का आदेश दिया, परंतु गांधी जी द्वारा आदेश न मानने के कारण गांधी जी पर मुकदमा दायर कर दिया गया। कहा कि भाई तुम यहां क्यों आए हो, हम लोग खुद ही, हम खुद ही निपटेंगे, तुम यहां क्यों आए? गांधी जी को इस प्रकार से बोला गया। गांधी जी के सत्याग्रह के दबाव में बिहार के तत्कालीन उपराज्यपाल एल्बर्ट एडवर्ड अल्बर्ट गेट द्वारा एक जांच समिति गठित की गई, जिसके अध्यक्ष कौन थे? एफ जी सलाई थे। गांधी जी सहित एलसी अदामी, राजा हरिहर प्रसाद, डीजे रीड तथा रैनी इसके सदस्य थे। आप ध्यान दीजिएगा तो अध्यक्ष एफ जी सलाई हैं। बहुत बार आप अध्यक्ष का नाम पूछेगा तो आप ये मत कह दीजिएगा कि अध्यक्ष गांधी जी थे। गांधी जी अध्यक्ष नहीं थे। गांधी जी जो चंपारण एग्रेरियन कमेटी बना कि भाई जो बात है एक तीन कठिया सिस्टम सही है या नहीं है, इससे संबंधित जांच के लिए कमेटी बनी, तो ये कमेटी के सदस्य गांधी जी थे, इस कमेटी के अध्यक्ष गांधी जी नहीं थे। इस समिति को चंपारण एग्रेरियन समिति के नाम दिया गया और इस समिति ने तीन कठिया पद्धति को पूर्णतः समाप्त करने की अनुशंसा की थी। इन्होंने पूर्णतः समाप्त करने की अनुशंसा कर दी।
अब आप देखेंगे तो चंपारण सत्याग्रह में राजकुमार शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह सिंह, मजहरूल हक, ब्रज किशोर प्रसाद, धरणीधर, शंभू नारायण आदि गांधी जी के प्रमुख सहयोगी थे। ये देखिएगा, देखिए भाई, यहां से सवाल पूछा जा सकता है कि गांधी जी के प्रमुख सहयोगियों में यहां पर आपको कौन-कौन दिख रहा है। तो चंपारण सत्याग्रह में राजकुमार शुक्ल, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिंह, मजहरूल हक, ब्रज किशोर प्रसाद, धरणीधर, शंभू शरण आदि गांधी जी के प्रमुख सहयोगी थे। दीनबंधु मित्र ने अपने अपने बंगला नाटक नील दर्पण में नील उत्पादन की शोषणकारी व्यवस्था का सजीव चित्रण किया तथा इसका अंग्रेजी में अनुवाद मधुसूदन दत्त ने किया। ये ध्यान दीजिएगा, देखिएगा कि नील दर्पण के लेखक कौन है, तो ये है दीनबंधु मित्र। और इन्होंने क्या किया है, इन्होंने नील उत्पादन में जो शोषणकारी व्यवस्था थी, जो किसानों के साथ शोषण किया जा रहा था, उसका बहुत अच्छे ढंग से चित्रण किया। और इसी के साथ आपको दिखेगा कि इसका अंग्रेजी में अनुवाद मधुसूदन दत्त ने किया है। तुर्की के ऑटोमन साम्राज्य का सुल्तान, ये खिलाफत आंदोलन का बात है, मुस्लिमों का सबसे बड़ा धार्मिक नेता था। प्रथम विश्व युद्ध के समय यह बात की गई कि भाई जो जब अगर ब्रिटिश जीतती है, मित्र राष्ट्र अगर जीतता है, तो तुर्की के खलीफा के पद को सम्मानजनक ही बनाया रखा जाएगा, क्योंकि भाई उससे मुसलमानों का जो है सो मुसलमान, जो भारत के मुसलमान एवं विश्व के मुसलमान उनको सम्मान देते थे, तो ऐसी कुछ बातें थी। लेकिन प्रथम विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों की विजय के बाद ऐसा नहीं हुआ। तुर्की के जो खलीफा थे उनके पद को, उनको जो जो वादा किया गया था कि उनका सम्मान रखा जाएगा, वैसा नहीं रखा गया, जिससे भारत एवं विश्व के जितने भी मुसलमान थे सब जो है वो नाखुश थे। इसी का आपको प्रभाव भारत में खिलाफत आंदोलन के रूप में देखने को मिलता है। प्रथम विश्व युद्ध चौदह, उन्नीस सौ चौदह से 1918 ईस्वी में तुर्की ब्रिटेन के विरुद्ध धुरी राष्ट्रों के साथ शामिल था। प्रथम विश्व युद्ध में मित्र राष्ट्रों की विजय के बाद तुर्की के सुल्तान के राजनैतिक अधिकार एवं उनका साम्राज्य सीमित कर दिया गया, जिससे संपूर्ण विश्व के मुस्लिम समुदाय के साथ भारतीय मुस्लिम समुदाय में भी, जैसा मैंने आपको बताया कि भारतीय मुस्लिम समुदाय में भी एक रोष उत्पन्न हुआ कि भाई ये क्या बात हो गई, ठीक है। और उन्होंने अपने खलीफा के अधिकारों की पुनर् जो स्थापना की, वो लोग बात करने लगे कि मेरे खलीफा के जो जो अधिकार थे उनको पुनः दिया जाए।
गांधी जी की अध्यक्षता में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन ने दिल्ली में 24 नवंबर 1919 को आयोजित हुआ, जिसमें सरकार के साथ असहयोग प्रस्ताव पारित हुआ है। यह ध्यान दीजिएगा, गांधी जी की अध्यक्षता में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन 24 नवंबर 1919 को आयोजित हुआ। 30 नवंबर को पटना में आयोजित एक सभा में हसन इमाम ने शांति समारोह के बहिष्कार का बयान दिया। बिहार में खिलाफत आंदोलन के नेताओं के आग्रह पर आप देखेंगे तो मौलाना शौकत अली पटना आए और उन्होंने 24-25 अप्रैल को पटना में खिलाफत आंदोलन की सफलता के लिए एक सभा का आयोजन किया, जिसमें असहयोग का कार्यक्रम प्रस्तुत किया गया। इस सभा में राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, धरणीधर प्रसाद, मजहरुल हक और शाह मोहम्मद ने भाग लिया था। और इस सभा का आपने देखा था हसन इमाम तथा सच्चिदानंद सिन्हा ने विरोध किया था। देखिएगा यहां पर कि हसन इमाम ने भी शांति समारोह के बहिष्कार का बयान भी दिया था। शांति समारोह का मतलब उन्होंने शांति समारोह का बेसिकली आप देखेंगे तो बहिष्कार भी किया था। और वही हुआ कि यहां पर सच्चिदानंद सिन्हा और हसन इमाम ने इस सभा का विरोध किया था। इस आंदोलन का नेतृत्व अली बंधु के नाम से प्रसिद्ध मोहम्मद अली जौहर तथा मौलाना शौकत अली ने किया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेता गांधी जी और अबुल कलाम आजाद, इन दोनों ने भी इस आंदोलन को व्यापक सहयोग और समर्थन दिया। बिहार में भी खिलाफत आंदोलन के लिए को देखते हुए जो भारत में फैला हुआ था, बिहार में भी इसकी तीव्र प्रतिक्रिया हुई। अब आ जाइए बिहार में असहयोग आंदोलन। तो बिहार में असहयोग आंदोलन की अगर बात करते हैं तो 4 सितंबर 1920 तक कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन में गांधी जी द्वारा असहयोग का प्रस्ताव पारित हुआ तथा इसे पारित किया गया। असहयोग का प्रस्ताव प्रस्तुत हुआ और उसके बाद इसको पारित कर दिया गया। परंतु इसके पूर्व में ही राष्ट्रवादियों ने बिहार में असहयोग का प्रस्ताव पारित करके क्या किया था, बिहार में पहले ही हो गया था असहयोग, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ असहयोग पहले ही प्रारंभ कर दिया था।
बिहार के बैरिस्टर जो हसन इमाम, जिन्होंने शांति समारोह का बहिष्कार भी किया था, बिहार के बैरिस्टर हसन इमाम की अध्यक्षता में कांग्रेस का विशेष अधिवेशन मुंबई में आयोजित किया गया, जिसमें सरकारी सुधारों की आलोचना की गई। और इस आंदोलन के समर्थन में 6 अप्रैल 1919 में बिहार में हड़ताल भी किया गया है। तो ये बिहार में असहयोग आंदोलन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपको याद रखनी है। ठीक है, चलिए इसके बाद क्या है, बिहार से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, मजहरूल हक, गोरख प्रसाद, धरणीधर प्रसाद आदि नेताओं ने परिषद के चुनाव से अपनी उम्मीदवारी वापस ले ली इस असहयोग आंदोलन को करने के लिए। और अंग्रेजों के विरुद्ध में ये लोग चूंकि असहयोग कर रहे थे तो अंग्रेजों के साथ हर जगह पर असहयोग करना था। विद्यार्थियों को अंग्रेजी स्कूल में, मतलब अंग्रेजी स्कूल कहने का मतलब है कि जो सरकारी स्कूल थे उसमें मना कर दिया गया, जो कर्मचारी थे उसको भी अंग्रेजी सरकार के साथ असहयोग करने की बात की। तो इन लोगों ने भी उसी को देखते हुए बिहार में राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर प्रसाद, मजहरूल हक, गोरख प्रसाद और धरणीधर प्रसाद इत्यादि नेताओं ने परिषद के चुनावों से अपनी उम्मीदवारी वापस कर ले ली। राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में आप देखेंगे तो भागलपुर में बिहार का प्रांतीय सम्मेलन का बारहवां अधिवेशन आयोजित हुआ, जिसमें असहयोग आंदोलन का समर्थन किया गया। तो बहुत ही आप देखिएगा, ये देखिए, ये अखिल भारतीय कांग्रेस का सम्मेलन नहीं है, ये बिहार प्रांतीय सम्मेलन है। और इसी में जो असहयोग है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है, उस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट का क्या किया गया, समर्थन किया गया। बिहार में असहयोग आंदोलन के नेताओं को देखेंगे तो शाह मोहम्मद जुबैर मुंगेर, गुलाम इमाम पटना, गोरख प्रसाद मोतिहारी। बिहार में असहयोग आंदोलन के नेताओं के क्रम में देखिएगा, कुछ घटनाक्रम आगे देखते हैं तो देखेंगे तो देखिएगा बिहार में क्या हुआ। राष्ट्रीय महाविद्यालय तथा बिहार विद्यापीठ का उद्घाटन किया गया। किसके द्वारा? यह किया गया 6 फरवरी 1921 को महात्मा गांधी के द्वारा। राष्ट्रीय महाविद्यालय के परिसर में ही बिहार विद्यापीठ था, उसका उद्घाटन महात्मा गांधी के द्वारा किया गया। असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स, जो ब्रिटेन के राजकुमार हैं, उनका पटना आगमन हुआ 22 अक्टूबर दिसंबर 1921 को, और ऑब्वियसली इसके विरुद्ध पूरे शहर में विद्रोह और हड़ताल रखी गई।
मौलाना अब मजरूल हक ने पटना की सदाकत आश्रम से दी मदरलैंड नामक अखबार का प्रकाशन प्रारंभ किया और बिहार में फरवरी 1923 में स्वराज दल का गठन हुआ, जिसके अध्यक्ष कौन थे? नारायण प्रसाद थे तथा श्री कृष्ण सिंह इसके एक अन्य प्रमुख नेता थे। आप ध्यान दीजिएगा, बिहार में फरवरी 1923 में स्वराज दल का गठन हुआ था, जिसके अध्यक्ष नारायण प्रसाद थे तथा श्री कृष्ण सिंह इसके एक अन्य प्रमुख नेता थे। तो देखिए, स्टेट का जब आप modern history पढ़ेंगे तो इस प्रकार के जो दल हैं जो राज्य स्तर पर होते थे, इस प्रकार के दलों का गठन स्वाभाविक था, लाजमी था, किसी भी आंदोलन के सपोर्ट में या फिर ब्रिटिश सरकार के विरोध में। तो आवाज मेरी होपफुली क्लियर होगी, बैटरी वगैरह है। अब देखिए, फुलवारी में मौलाना सज्जाद, जो पटना के पास फुलवारी शरीफ है, वहां पर मौलाना सज्जाद द्वारा इमारती सरिया नामक संगठन का गठन किया गया, संस्था का, और यह वर्तमान में भी सक्रिय है। ठीक है, अब देखिएगा कि 1922 ईस्वी में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन मैंने बताया था कि बिहार के गया में हुआ, जिसके अध्यक्ष चितरंजन दास थे। इन्होंने परिषद में प्रवेश का समर्थन किया, परंतु कांग्रेस ने इसका विरोध किया। तो मैंने आपको बताया कि कुछ चाहते थे कि भाई हम जो है विधायिका में प्रवेश पाकर अंग्रेजी सरकार का विद्रोह करेंगे, और कुछ चाहते थे कि नहीं हम बाहर से करेंगे। तो एक चाहते थे अंदर जाकर विधायिका में प्रवेश करके, उसमें मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास थे, और जो चाहते थे हम बाहर से करेंगे उसमें बाद बाकी अन्य नेता थे। तो जो अंदर जाकर विद्रोह करना चाहते थे वो लोगों ने स्वराज पार्टी की स्थापना की। देखिएगा, चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू और विट्ठल भाई पटेल ने स्वराज दल का गठन किया इन्हीं मतभेदों के कारण। असहयोग आंदोलन के दौरान आप देखेंगे तो शाहाबाद में नशा को बंद, नशाबंदी आंदोलन प्रारंभ किया गया तथा लोगों से नशा छोड़ने की अपील की गई। आंदोलन आपको पता है कि जब चरम स्थिति पर था उसी समय क्या हुआ, उत्तर प्रदेश के चौड़ा चौड़ी में एक, मतलब आप समझेंगे एक घटना घट गई, जिसके कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया और 5 फरवरी 1922 को हुई हिंसा के कारण असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस ले लिया।
अब आते हैं साइमन कमीशन एवं बिहार पे। साइमन कमीशन एवं बिहार में तो भारत में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम की प्रगति जांच करने के उद्देश्य से ब्रिटेन की संसद तथा वायसराय लॉर्ड इरविन ने सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में एक सात सदस्यों वाला कमीशन का गठन किया है। तो ये मैंने आपको कल भी बताया था और वैसे भी बताता हूं कि भाई देखिए, सात सदस्यीय साइमन कमीशन का गठन किया गया था क्योंकि 1919 में जो आ, जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्लान आया उससे संबंधित उसमें जो सुधार की बात की गई उसकी समीक्षा, उसका इवेल्युएशन करने के लिए ही बेसिकली आप देखेंगे तो साइमन कमीशन का गठन किया गया था। लेकिन भारत में आप देखेंगे तो इसका काफी विद्रोह हुआ है। काफी विद्रोह होने के पीछे का रीजन क्या है? तो काफी विद्रोह होने के पीछे का रीजन है कि भाई इसमें जितने भी सदस्य थे, सात के सातों सदस्य इसके गोरे थे, मतलब अंग्रेज थे। भारतीयों को ऐसा लगा कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है कि हमारा भाग्य का फैसला, हमारे भाग्य का फैसला सभी के सभी यूरोपीय गोरे सदस्य लेंगे, ऐसा संभव नहीं है। इसके कारण जो है आप देखेंगे तो देश भर में इसका व्यापक तौर पर विद्रोह आपको देखने को मिलेगा, Simon back, Simon go back, Simon go back के नारे से। तो वही बिहार में उससे संबंधित बातें देखते हैं। वर्ष 1928 में भारत आया, साइमन कमीशन के सभी सदस्य अंग्रेज थे, इसलिए इसका तीव्र विरोध हुआ। बिहार में आप देखेंगे सर अली इमाम के नेतृत्व में एक सर्वदलीय सम्मेलन का आयोजन हुआ, जिसमें साइमन कमीशन के बहिष्कार के लिए नौजवानों को संगठित और विरोध प्रदर्शन करने की योजना बनाई गई। इसमें आप देखिएगा तो इसमें अनुग्रह नारायण सिंह का भी नाम आपको कई बुक में देखने को मिलेगा। ये वाले में बिहार में सर अली इमाम और कहीं कहीं पर अनुग्रह नारायण का भी नाम देखने को मिलेगा। दोनों नाम दे दे तो भाई ई मार दीजिएगा, नहीं तो किसी बुक में अनुग्रह नारायण होता है, किसी बुक में सर अली इमाम होते हैं। 12 दिसंबर 1928 को आयोग के सदस्य पटना पहुंचे और यहां भी उन्हें प्रबल विरोध का ही सामना करना पड़ा। ऑब्वियसली बात है कि भाई आप जिस तरह का काम कर रहे हैं उसमें सभी के सभी सदस्यों को आपने अंग्रेज अंग्रेजी रखा है, अंग्रेजी गोरे सदस्य रखे हैं, तो ऑब्वियसली इसका विरोध होना स्वाभाविक है। परंतु साम्राज्यवाद समर्थक लोग द्वारा साइमन कमीशन का स्वागत किया गया। आयोग के सदस्य महाराजा डुमराव का आतिथ्य स्वीकार कर डुमराव गए। ठीक है, अब महाराजा डुमराव जो है, आप देखिए अभी भी आयोग, कोई कोई लोग तो वैसे थे ना जो ब्रिटिश सरकार के प्रति निष्ठा रखते थे, क्योंकि उनसे ही उनका सब कुछ चलता था। तो महाराजा डुमराव ने उसका आतिथ्य किया, मतलब स्वागत सत्कार किया, बुलाया उनको। और यहां पर भी आप देखेंगे तो इसका राष्ट्रवादियों द्वारा व्यापक तौर पर विद्रोह हुआ।
साइमन कमीशन के विरोध में पटना में प्रभात फेरी, उठो जवान सवेरा हुआ, साइमन भगाने का बेरा हुआ। मतलब जवान उठ जाओ क्योंकि सवेरा हो चुका है और साइमन भगाने का समय आ गया है। ऐसे गीत गाए गए प्रभात फेरी में। उन्नीस सौ उनतीस में देखिएगा तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रस्ताव पारित हुआ। तो इस सेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है? इस सेशन की अध्यक्षता की गई है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। 12 मार्च 1930 को गांधी जी ने 78 सहयोगियों के साथ साबरमती आश्रम से दांडी यात्रा प्रारंभ कर दी तथा 6 अप्रैल 1930 को डांडी पहुंचकर नमक बनाकर कानून का उल्लंघन किया है। तो ये दोनों डेट याद रखेंगे, कितने सहयोगियों के साथ याद किया है यह भी याद रखेंगे। बिहार के इसमें कौन थे? तो गांधी जी के सहयोगी गिरवरधार चौधरी, गिरवरधारी चौधरी या फिर जिनको हम लोग कारो बाबू कहते हैं। इसी क्रम में बिहार में विदेशी वस्त्रों एवं नशीली पदार्थ जो हैं, पदार्थों को दुकानों पर धरना देने का कार्य आरंभ हुआ। पटना में मई 1930 में एक स्वदेशी संघ की स्थापना की गई, जिसके अध्यक्ष सर अली इमाम थे। उपाध्यक्ष कौन है स्वदेशी संघ के, जो मई 1930 में बना है? उपाध्यक्ष कौन है भाई? सच्चिदानंद सिन्हा हैं और के बी दत्त हैं तथा मुख्य सचिव हसन इमाम हैं। अली इमाम अध्यक्ष हैं और उसके बाद उपाध्यक्ष सच्चिदानंद सिन्हा तथा के बी दत्त हैं, मुख्य सचिव हसन इमाम हैं। ये स्वदेशी संघ ऑब्वियसली आपको, आप समझ ही रहे हैं, स्वदेशी चीजों को अपनाने के लिए बात है। सविनय अवज्ञा आंदोलन के समर्थन में इस तरह की चीजों को स्थापित किया गया था। बिहार में सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रांतीय प्रशासक दीप नारायण सिक्त को नियुक्त किया गया। तो बिहार में अगर बात करेंगे तो सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रशासक के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो बिहार में दीप नारायण सिंह को नियुक्त किया गया था। 26 जनवरी 1931 को बिहार में स्वाधीनता दिवस मनाया गया तथा अनुग्रह नारायण सिंह द्वारा पटना में भंवर पोखर पार्क में राष्ट्रीय झंडा फहराया गया। देख रहे हैं, ये लोग मतलब रुकते नहीं थे, ये लोग अपना काम करते रहते थे, चाहे आप कुछ भी करिए ये लोग अपना काम करते रहते थे। ये लोग जो हैं झंडा फहरा रहे हैं, ब्रिटेन सरकार कितना भी दमन करेगी हम तो वही करेंगे, हम जब तक तुमको तोड़ेंगे नहीं तब तक तुमको छोड़ेंगे नहीं।
डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बिहार में सोडा से नमक बनाने तथा चौकीदारी कर, जो चौकीदारों का कर होता है उसमें भी टैक्स लेता था ब्रिटिश सरकार सुरक्षा के नाम पर, चौकीदारी कर न देने हेतु सत्याग्रह के लिए गांधी जी से अनुमति मांगी। और इस आंदोलन के दौरान देखेंगे बिहार में चौकीदारी न कर न देने का अभियान चलाया गया। मतलब जहां पर उसको पैसा का स्कोप मिलता था ब्रिटिश सरकार उस माध्यम से पैसा वसूल चाहती थी। बिहार में समुद्र तट न होने पर सोडे से नमक बनाने पर बल दिया गया। कई जगहों पर तो आप देखेंगे कि मिट्टी से भी बनाया गया है। बिहार में 6 अप्रैल 1930 को नमक सत्याग्रह प्रारंभ करने की तिथि निर्धारित की गई तथा नकाश पिंड, पटना जिला नकाश पिंड आंदोलन इसको बोला जाता है, क्योंकि कहा जाता था नकाश पिंड चलो, क्योंकि यहीं पर क्या करना था, नमक सत्याग्रह करना था, नमक कानून को तोड़ना था नमक बनाकर यहां पर। सारण तथा हाजीपुर में भी व्यापक पैमाने पर नमक कानून का उल्लंघन किया गया। नमक कानून में था कि भाई आप नमक नहीं बनाएंगे, यहाँ पर गांधी जी ने नमक बना दिया था दांडी यात्रा में। यहाँ पर नकाश पिंड में भी वही बात थी कि भाई नमक जो कानून है उसको भंग करना है, नमक बना देना है जाकर। बिहार में सर्वप्रथम सारण तथा चंपारण में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ था। औपचारिक स्थापना आप देखेंगे तो 1934 ईस्वी में बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की औपचारिक स्थापना हुई है। इसके संस्थापक कौन है? आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया और राम वृक्ष बेनीपुरी। ये नाम को याद रखिएगा, नहीं तो बड़ा दिक्कत है। बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी है इनका, जो ये जो पार्टी है इसका नाम है, और इसके संस्थापक, इसकी औपचारिक स्थापना 1934 ईस्वी में की गई और संस्थापक इसके आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया और राम वृक्ष बेनीपुरी थे। अध्यक्ष कौन है? आचार्य नरेंद्र देव, सचिव हैं जयप्रकाश नारायण। और पार्टी कब भंग हो गई ये? 1948 ईस्वी में। सोशलिस्ट पार्टी का उद्देश्य क्या था? बिहार कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का, देखिए सोशलिस्ट पार्टी का उद्देश्य यही होता है कि राज्य का नियंत्रण आर्थिक गतिविधियों में ज्यादा हो। इन लोगों ने यह भी मांग की थी कि जो जमींदारी का उन्मूलन किया जाए तो उनको कोई मुआवजा वगैरह नहीं दिया जाए, ऐसे ही उन्मूलन कर दिया जाए जमींदारी प्रथा का। व्यक्तिगत सत्याग्रह में देखेंगे तो गांधी जी के द्वारा यह चलाया गया, लेकिन 1940 में बिहार के रामगढ़ नामक स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तिरपनवां अधिवेशन हुआ। इस अधिवेशन की अध्यक्षता मौलाना अबुल कलाम ने की।
जिसमें व्यक्तिगत सत्याग्रह का नारा दिया गया। और बिहार के प्रथम सत्याग्रही कौन है? श्री कृष्ण सिंह। उसके बाद कौन है? श्री कृष्ण सिंह के बाद अनुग्रह नारायण सिंह, द्वितीय सत्याग्रही। ठीक है, इस आंदोलन में छोटा नागपुर के ताना भगत, आप लोगों ने सुना ताना भगत आंदोलन जानते हैं, पढ़ाया हूं मैंने, तो ताना भगत भी सम्मिलित थे। 27 नवंबर 1940 को गया में श्री कृष्ण सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया, जो प्रथम सत्याग्रही थे। द्वितीय सत्याग्रही अनुग्रह नारायण सिंह थे, जिनको पटना में गिरफ्तार कर लिया गया। ठीक है, और कुछ महिलाएं भी इसमें शामिल थी। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी के भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। कांग्रेस ने 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया था मुंबई के ग्वालिया टैंक में। परिणाम स्वरूप ब्रिटिश सरकार के द्वारा ऑपरेशन जीरो आवर के अंतर्गत अन्य महत्वपूर्ण नेताओं के साथ 9 अगस्त को गांधी जी को गिरफ्तार कर लिया गया। आप यहीं पर देखेंगे तो गांधी जी का नारा जो बड़ा फेमस नारा है, करो या मरो। तो गांधी जी ने इस आंदोलन में करो या मरो का नारा दिया। 31 जुलाई 1942 ईस्वी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी की एक बैठक बुलाई और भावी संघर्ष का आवाहन किया। छात्रों द्वारा पटना के अंजुमन इस्लामिया हॉल में आयोजित सभा में कांग्रेस के समर्थन का प्रस्ताव पारित किया गया। ये छात्रों के द्वारा किया गया। 9 अगस्त 1942 को बिहार में राजेंद्र प्रसाद पटना के जिलाधिकारी थे डब्ल्यू जी आर्चर, बड़े फेमस हैं, आगे भी आएंगे, सचिवालय हत्याकांड में द्वारा गिरफ्तार कर लिए गए तथा बांकीपुर जेल जो पटना में था वहां पर राजेंद्र प्रसाद को भेज दिया गया। उनके साथ साथ कौन गए भाई? मथुरा बाबू, अनुग्रह नारायण सिंह, श्री कृष्ण सिंह जैसे अनेक बड़े नेता। यहां पर एक नाम इंपॉर्टेंट है कि देखिएगा तो एक महाधिवक्ता है श्री बलदेव सहाय, चूंकि अलग हैं, महाधिवक्ता थे, तो इसीलिए इन्होंने भी इस सरकार की नीतियों के खिलाफ क्या किया, इन्होंने भी अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। 11 अगस्त 1942 को पटना तथा आसपास के राष्ट्रवादी युवकों द्वारा सचिवालय भवन के सामने बिहार विधानसभा की इमारत पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का प्रयास जो है वो छात्रों के द्वारा किया गया, लेकिन इस प्रयास को असफल बनाने का पूर्ण तौर पर प्रयास वहां के पुलिस कलेक्टर, पटना के कलेक्टर डब्ल्यू जी आर्चर ने किया और निहत्थे इस छात्रों पर गोली चलाने का आदेश दे दिया। आप देखेंगे इस गोली कांड में 7 छात्रों की मृत्यु हो गई तथा अनेक छात्र जो हैं वो इसमें घायल हो गए।
भारत छोड़ो आंदोलन में जयप्रकाश नारायण ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने वर्तमान झारखंड की हजारीबाग जेल से फरार होकर नेपाल के राजविलास जंगल में जाकर क्या किया? आजाद दस्ता या फिर आजाद दल का गठन किया। इस दस्ते का उद्देश्य क्या था? ब्रिटिश साम्राज्य की समाप्ति हेतु छापामार युद्ध तथा तोड़फोड़ के माध्यम से ब्रिटिश संपत्ति को नुकसान पहुंचाना। साथ ही साथ जो ब्रिटिश युद्ध कार्य में लगा हुआ था, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, तो उस समय ब्रिटिश को नुकसान पहुंचाना। इस दस्ते में शामिल युवकों को सरदार नित्यानंद सिंह द्वारा प्रशिक्षित किया गया था। इसमें अन्य भी लोग थे, जैसे आपके राम मनोहर लोहिया वगैरह। अब थोड़ा जो पटना सचिवालय कांड में, जो गोलीकांड में जो शहीद हुए थे, उन शहीदों के बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं कि कहां कहां के वो लोग शहीद थे। तो आप लोगों को सेशन वैसे कैसा लग रहा है? कुछ बुझा उझा रहा है कि नहीं? बच्चे सोच रहे होंगे कि यार क्या कितना टाइम से पढ़ा रहे हैं क्या। अरे इतना सोचने का नहीं है, इतने का सोचने का नहीं है, टेंशन नहीं लेने का है। शहीद हैं कौन कौन? उमाकांत प्रसाद सिन्हा, जिनको रमन जी कहा जाता है, सतीश प्रसाद झा, जगपति कुमार, उमाकांत प्रसाद नरेंद्रपुर सारण से, सतीश प्रसाद सिन्हा ये आपके हैं, सतीश प्रसाद झा खरग खडरहरा भागलपुर से, जय जगपति कुमार औरंगाबाद से, रामानंद सिंह पटना से, देवीपद चौधरी जमालपुर मुंगेर से, राम गोविंद सिंह पटना से, राजेंद्र सिंह सारण से। आजाद दस्ता से प्रेरित होकर जो आप देखिएगा तो भागलपुर तथा पूर्णिया में भी ऐसे संगठन बनाए गए। नेपाल सरकार द्वारा जयप्रकाश नारायण तथा राम मनोहर लोहिया तथा अन्य नेताओं को गिरफ्तार करने के पश्चात उन्नीस ईस्वी तक यह आंदोलन जो है जो बड़ा कमजोर पड़ गया। और जयप्रकाश नारायण इस काल में आपको दिखेगा कि भूमिगत हो गए थे और भूमिगत होकर ही इस जो हमारा जो आंदोलन चल रहा था इसमें वो अपनी भूमिका निभा रहे थे।
पटना सचिवालय गोलीकांड के सहित भारत छोड़ो आंदोलन में गांधी जी के आह्वान पर बिहार की महिलाओं ने भी बढ़ चढ़कर ब्रिटिश विरोध में अपना योगदान दिया है। कदम कुआं देखिएगा तो कदम कुआं पटना में महिला चरखा क्लब से जुड़ी महिलाओं ने जुलूस निकालकर सभाओं का आयोजन किया, जिसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? श्रीमती भगवती देवी, जो कि राजेंद्र प्रसाद की बहन थी, उनके द्वारा की गई। उसके बाद देखिएगा तो ब्रिटिश शासन का विरोध करने के लिए एक ध्रुव दल की भी स्थापना की गई थी, जिसके प्रमुख कौन थे? जयप्रकाश नारायण। जयप्रकाश नारायण। आप देखिएगा तो अलग अलग जगहों पर, जैसे सीवान में अलग अलग जगहों पर, मुजफ्फरपुर में अलग अलग जगहों पर आप देखिएगा कि वहां के स्थानीय नेताओं के द्वारा भी इस आंदोलन का नेतृत्व किया गया। जैसे आप देखिएगा फुलेना प्रसाद श्रीवास्तव ने सीवान थाने पर झंडा फहराने के दौरान क्या हुए? वो पुलिस की गोलियों का शिकार हो गए। कुलानंद तथा कर्पूरी ठाकुर दरभंगा और सिंहवाड़ा में संचार व्यवस्था में व्यवधान उत्पन्न करने का प्रयास किए। दरभंगा, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, चंपारण क्षेत्रों में भी सरकारें गठित कर ली। क्रांतिकारियों ने सरकारें गठित कर ली कि भाई हम अपनी सरकार के हिसाब से चलेंगे, तुम्हारे हिसाब से क्यों चलेंगे। तिरहुत प्रमंडल में दो महीने तक शासन रहा किसका? जनता का। आप देखिएगा तो महिलाएं कौन कौन हैं जो भारत छोड़ो आंदोलन में शामिल हो रही हैं? भगवती देवी पटना, शांति देवी छपरा, सुनीति देवी वैशाली, राधिका देवी वैशाली, माया देवी भागलपुर, भवानी मल्होत्रा मुजफ्फरपुर, राम स्वरूप देवी भागलपुर, अकली देवी शाहबाद, धतूरी देवी मुंगेर, हुंकेरी देवी मुंगेर, रूमपतिया देवी मुंगेर। अब देखिए यहां पर स्वतंत्र भारत का उदय, इसको हम लोग थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं। मुंह जो है पूरा थक गया बोलते बोलते, कान भी। इसी तरीके से मेरा इच्छा है कि एक बार बिहार का करंट अफेयर्स लेकर आया जाए। एमसीक्यू से अच्छा बहुत बार होता है कि भाई थोड़ा सा थ्योरी पोर्शन होगा तो मेरे हिसाब से बच्चों को ज़्यादा फायदा होगा। अगर आप लोग को लगता है कि ये बात सत्य है तो ऑब्वियसली आप लोग कमेंट करके बताइएगा, लाइक करके भी बता दीजिएगा।
चलिए, भारत की स्वतंत्रता हेतु भारतीय नेताओं से बात करने के लिए 24 मार्च 1946 को ब्रिटिश मंत्रिमंडल का तीन सदस्यीय दल भारत आया, जिसे कैबिनेट मिशन कहा गया। इस समूह में तीन सदस्य शामिल थे, जिनमें पैथिक लॉरेंस, स्टैफर्ड क्रिप्स तथा ए बी अलेक्जेंडर। ये क्रिप्स मिशन है जो आया था 1942 में। इसके बाद आप देखिए, सॉरी, कैबिनेट मिशन है जो ये आया था, जिसमें पैथिक लॉरेंस, स्टैफर्ड क्रिप्स तथा ए बी अलेक्जेंडर हैं। 1946 में आया कैबिनेट मिशन। परंतु इस मिशन के द्वारा जो सुझाव दिए गए उस पर जो है वो सहमति नहीं बन सकी। 1946 में देश में चुनाव कराए गए और 12 सितंबर 1946 को कांग्रेस द्वारा अंतरिम सरकार, मतलब उस समय की तत्कालिक सरकार का गठन किया गया कांग्रेस के द्वारा। इसी समय आप देखिएगा कैबिनेट मिशन की संस्तुति के आधार पर संविधान सभा के गठन की बात भी कही गई और 9 सितंबर 1946 को सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा के प्रथम अधिवेशन का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया 9 दिसंबर 1946 को। 11 दिसंबर 1946, सितंबर गलत है, 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद इस सभा के अस्थायी अध्यक्ष बने हैं। 15 अगस्त 1947 को भारत के स्वतंत्र होने के पश्चात श्री जयराम दास दौलत राम ने बिहार के राज्यपाल, स्वतंत्र बिहार के राज्यपाल और श्री कृष्ण सिंह ने बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री पद के रूप में शपथ लिया है। 26 जनवरी 1950 से भारतीय संविधान लागू होने के साथ ही बिहार भारत की संघीय व्यवस्था के अनुरूप एक राज्य के रूप में परिवर्तित हो गया। तो ये पूरा बिहार और भारत को हम लोगों ने आजाद करा दिया। अब हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं बिहार राज्य का गठन। ठीक है, बिहार राज्य का गठन। तो बिहार भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य है। बिहार की अपनी एक अलग पृथक पहचान रही है। अकबर के काल में बिहार को एक सूबे के रूप में मान्यता मिली थी 1580 ईस्वी में, ये भी आप लोग जानते हैं। 20वीं शताब्दी के आरंभ में पृथक बिहार राज्य की मांग प्रारंभ हो गई थी और इस संदर्भ में सच्चिदानंद सिन्हा तथा महेश नारायण द्वारा आरंभिक प्रयास किया गया था। ये दोनों बातें आप लोग को याद रखना है। सच्चिदानंद सिन्हा और महेश नारायण, इन दोनों का नाम आपको याद रखना है क्योंकि बिहार टाइम्स के ये संपादक भी हैं महेश नारायण अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में।
सच्चिदानंद सिन्हा जब अठारह ईस्वी में इंग्लैंड गए तो वहां भी उन्होंने बिहार राज्य को पृथक अस्तित्व दिलाने की मांग प्रमुखता से रखी। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा तथा महेश नारायण ने अपने आलेख the partition of the lower provinces an alternative proposal के माध्यम से भारत सहित इंग्लैंड में भी पृथक बिहार की मांग रखी। तो देखिए कितने मतलब ये लोग नेता सजग थे कि इंग्लैंड गए हैं सच्चिदानंद सिन्हा, वहां भी इसी की मांग कर रहे हैं। अभी तो हम लोग को इंग्लैंड भेज दिया जाए तो हम लोग घूमने के दृष्टिकोण से ही जाएंगे, लेकिन यहां देखिए कितना जो है सजग है, कितने जो है बिहार के प्रति जो है लगाव है। अठारह सौ चौरानवे में उपराज्यपाल सर चार्ल्स इलियट को अलग बिहार राज्य के संबंध में ज्ञापन दिया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के प्रयासों से ही नहीं वरन संपूर्ण भारत में इस तरह के प्रथम बिहारी छात्र सम्मेलन का आयोजन पटना में किया गया। तो प्रथम बिहारी छात्र सम्मेलन का आयोजन जो भाई ऐसा नहीं था कि बिहार में हुआ, वरन संपूर्ण भारत में इस तरह का आयोजन पटना में किया गया। इस तरह का पहला आंदोलन था ये, जिसके सभापति बैरिस्टर सरफुद्दीन थे। 1908 में अली इमाम की अध्यक्षता में बिहार प्रादेशिक सम्मेलन की भी स्थापना की गई और बिहार प्रदेश कांग्रेस कमेटी का गठन किया गया 1908 के समय में। 1910 में भागलपुर में बिहार प्रादेशिक सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिसमें ऑब्वियसली बात है कि बिहार के एक पृथक राज्य के रूप में प्रभाव, एक पृथक राज्य के रूप में मांगों को पूरी जोर शोर से रखा गया। 12 दिसंबर 1911 को दिल्ली के शाही दरबार में पृथक बिहार राज्य के निर्माण की घोषणा की गई, जिसमें उड़ीसा, जिसको वर्तमान उड़ीसा कहा जाता है, वो भी सम्मिलित था। 1 अप्रैल 1912 को स्वतंत्र प्रांत के रूप में बिहार स्थापित हुआ। वर्ष 1936 ईस्वी में बिहार का प्रशासनिक स्वरूप बदला तथा बिहार से उड़ीसा को अलग कर स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थापित किया गया। यह 1936 की बात है। फाइनली देखते हैं तो 46% एरिया लेकर फिर 15 नवंबर सन 2000 को बिरसा मुंडा की जयंती पर झारखंड, जो दक्षिण बिहार था, उससे झारखंड अलग हो गया और झारखंड राज्य की स्थापना हो गई। तो यह बिहार राज्य के गठन से संबंधित कुछ बातें थी जो बहुत इफेक्टिवली, बहुत अच्छे ढंग से आपको समझना चाहिए। तो हम लोगों ने लगभग देख रहे हैं, अब स्लाइड आगे नहीं बढ़ रहा, इसका मतलब है कि हम लोगों ने आधुनिक बिहार के इतिहास का एक छोटा सा बढ़िया सा जो है ओवरव्यू ले लिया।